जब भी हम भारत की आजादी के सफर की बात करते हैं तो हमें याद आती है वो लंबी लड़ाई जिसने एक गुलाम देश को आजाद किया। लेकिन क्या यह सफर केवल क्रांतिकारियों के संघर्ष और बलिदानों से ही सजी थी? नहीं। इस आजादी की कहानी केवल झंडों और नारों की नहीं, बल्कि उन काले कानूनों और धोखेबाज समझौतों की भी है जिन्हें ब्रिटिश क्राउन ने हमारे देश पर थोपा था। ये वही एक्ट्स हैं जो एक के बाद एक हमारे अधिकारों को कुचलते रहे और फिर भी हर कानून के बाद हमारे भीतर आजादी की आग और भड़क उठी। 18वीं शताब्दी से लेकर उन्नीस तक हर एक्ट हमारे जख्मों को और गहरा करता रहा, लेकिन इन एक्ट्स ने हमारे संघर्ष को भी धार दी, हमारी जिद को और पुख्ता किया। ये एक्ट्स उस ठोस पत्थर की तरह थे जिन पर भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की नींव रखी गई। आज हम इन एक्ट्स की परत दर परत खोलेंगे, उन साजिशों की बात करेंगे जो इन काले कानूनों में छुपी थीं और उन मोड़ की चर्चा करेंगे जिन्होंने भारत के भविष्य को निर्धारित किया। Simon Commission, Government of India Acts, Montagu Chelmsford reform से लेकर इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट तक हर एक्ट की अपनी एक कहानी है। एक ऐसी कहानी जो हमारे पूर्वजों की यातनाओं, उनके संकल्प और उनकी वीरता को बयान करती है। आज हम न सिर्फ एक्ट्स की बात करेंगे, बल्कि उन एक्ट्स के पीछे की अंग्रेजों की कुटिल चालों और हमारे स्वतंत्रता सेनानियों के दृढ़ इरादों की भी चर्चा करेंगे। हर एक्ट में एक कड़वाहट है, हर एक्ट में एक सबक है। यही वो एक्ट्स हैं जिनसे हमारे स्वराज का सपना हर बार छलनी हुआ और यही वो एक्ट्स हैं जिन्होंने हमें हर बार उठ खड़े होने का हौसला दिया। इस सफर में हर एक्ट का अपना एक रंग है, कभी दर्द का, कभी संघर्ष का, तो कभी विजय का। इन एक्ट्स ने भारत को गुलामी की बेड़ियों में जकड़ने की कोशिश की, लेकिन हर बार इस देश ने अपने हौसले को और मजबूत किया। एक एक कानून हमारे इतिहास का ऐसा पन्ना है जो हमें याद दिलाता है कि हम क्या थे और हमने क्या बनकर दिखाया। 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट उस वक्त आया जब ईस्ट इंडिया कंपनी की हालत काफी बिगड़ चुकी थी और ब्रिटेन में इसे लेकर सीरियस कंसर्न्स उठने लगे थे। कंपनी ने प्लासी सत्रह और बक्सर सत्रह की लड़ाइयों के बाद बंगाल, बिहार और ओडिशा जैसे रिच एरियाज पर कंट्रोल तो कर लिया था, लेकिन इसके साथ उसे काफी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी निभानी पड़ी। अब कंपनी जो सिर्फ ट्रेडिंग के लिए बनाई गई थी, अचानक से ह्यूज टेरिटोरीज की गवर्नेंस संभालने लगी। लेकिन इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह थी कि कंपनी के लोग बिजनेस तो समझते थे, लेकिन गवर्नेंस का कोई खास एक्सपीरियंस नहीं था। नतीजा यह हुआ कि एडमिनिस्ट्रेशन में कई गड़बड़ियां शुरू हो गईं और करप्शन भी बढ़ने लगा। 1770 का बंगाल फैमिन कंपनी की गवर्नेंस की असफलताओं का एक बड़ा एग्जाम्पल था। इस अकाल में लाखों लोग मारे गए और कंपनी की फाइनेंशियल स्थिति पर भी इसका काफी बुरा असर पड़ा। कंपनी के पास उस वक्त बंगाल के दीवानी अधिकार थे, यानी रेवेन्यू कलेक्शन का पूरा अधिकार कंपनी के हाथ में था। लेकिन इन अधिकारों का दुरुपयोग करते हुए कंपनी के अधिकारी सिर्फ अपने निजी फायदे के बारे में सोचने लगे।
उसने किसानों पर भारी कर लगाए, जिसके चलते किसान अपनी फ़सलें नहीं बचा सके। फ़सलें बर्बाद हो गईं, अनाज की भारी कमी हो गई और लोग भूख से मरने लगे। हालाँकि कंपनी के अधिकारियों ने इस गंभीर स्थिति का फ़ायदा उठाया। वे अपने निजी व्यापार और अनाज की जमाखोरी में लग गए ताकि ऊँचे दामों पर बेचकर मुनाफा कमा सकें। इस लालच ने अकाल की स्थिति को और भी बदतर बना दिया। इस दौरान कंपनी के ऊपर चल रहे युद्धों का भारी बोझ भी था। प्लासी और बक्सर की लड़ाइयों के बाद कंपनी को लगातार अपने क्षेत्रों की रक्षा और विस्तार के लिए युद्ध लड़ने पड़े, जिन पर भारी खर्च हुआ। इन युद्धों के लिए संसाधनों की ज़रूरत और कंपनी के अधिकारियों द्वारा की जा रही लूटपाट ने कंपनी की वित्तीय स्थिति को और भी कमज़ोर कर दिया। कंपनी इस सब के बीच इतनी ज़्यादा डेट में डूब गई कि उसे अपनी वित्तीय स्थिति को संभालने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट से बेल आउट की मांग करनी पड़ी। अब यह ब्रिटिश पार्लियामेंट के लिए एक मौका बन गया कि वो कंपनी के अफेयर्स में इंटरफियर कर सके। कंपनी के इस भयंकर कुप्रबंधन और लालच ने ब्रिटिश पार्लियामेंट को मजबूर किया कि वो कंपनी के शासन और प्रशासनिक गतिविधियों में सीधे हस्तक्षेप करे। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने देखा कि एक प्राइवेट कंपनी के हाथों में इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी देना, खासकर जब कंपनी का उद्देश्य केवल मुनाफा कमाना हो, एक गंभीर गलती थी। ब्रिटेन में कंपनी के एक्टिविटीज़ को लेकर काफ़ी डिस्कशंस होने लगी थी। लोगों को पता चलने लगा था कि कंपनी के ऑफिशियल्स इंडिया में क्या क्या गड़बड़ कर रहे हैं। कई रिपोर्ट्स में कंपनी के करप्शन और एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर्स की बातें सामने आने लगी। एडमंड बर्क जैसे बड़े थिंकर्स कंपनी के खिलाफ खुलकर बोलने लगे। बर्क का मानना था कि इतनी पावर एक प्राइवेट कंपनी के हाथ में देना खतरनाक हो सकता है, न सिर्फ़ इंडियन लोगों के लिए, बल्कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए भी। उसने कहा कि कंपनी की वजह से इंडिया में लाखों लोगों का जीवन बर्बाद हो रहा है और ब्रिटिश पार्लियामेंट की यह मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इसमें हस्तक्षेप करे और स्थिति को सुधारने की कोशिश करे। पार्लियामेंट में भी इस पर काफ़ी जोरदार डिबेट्स होने लगी। कई एमपीज को लगने लगा कि कंपनी के गवर्नेंस को सुधारने के लिए अब गवर्नमेंट का इंटरवेंशन ज़रूरी हो गया है। उस वक्त का पॉलिटिकल माहौल ऐसा था कि लोग इस बात पर चर्चा कर रहे थे कि कंपनी को कितनी ऑटोनॉमी दी जानी चाहिए और कितनी गवर्नमेंट सुपरविजन की ज़रूरत है। कुछ लोग कंपनी के पक्ष में थे, यह कहते हुए कि गवर्नमेंट इंटरफियरेंस से कंपनी का बिज़नेस बिगड़ सकता है। लेकिन दूसरी तरफ़ बर्क जैसे लोग ज़ोर दे रहे थे कि कंपनी की पावर पर कंट्रोल रखना ज़रूरी है ताकि इंडिया में कोई और बड़ा डिजास्टर ना हो। कंपनी के डायरेक्टर्स ने भी पार्लियामेंट में गवर्नमेंट के इस इंटरफियरेंस का विरोध किया। उसका कहना था कि कंपनी की फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स टेम्पोरेरी हैं और अगर उन्हें थोड़ा और समय दिया जाए तो वे खुद ही इन्हें सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन कंपनी के मिसमैनेजमेंट और करप्शन की बढ़ती रिपोर्ट्स के कारण ब्रिटिश गवर्नमेंट को लगा कि अब स्ट्रॉन्ग स्टेप्स लेने का समय आ गया है।
तो प्राइम मिनिस्टर लॉर्ड नॉर्थ ने रेगुलेटिंग एक्ट का ड्राफ्ट तैयार किया। नॉर्थ का मकसद था कि कंपनी के बिजनेस इंटरेस्ट्स को पूरी तरह खत्म किए बिना गवर्नमेंट की होल्ड को और मजबूत किया जाए। रेगुलेटिंग एक्ट इसी सोच का नतीजा था। इस एक्ट को लाने के पीछे काफी ब्रेनस्टॉर्मिंग हुई। सरकार का इरादा था कि कंपनी के गवर्नेंस को सुधारने के लिए एक बेटर एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर तैयार किया जाए, करप्शन पर लगाम लगाई जाए और ओवरऑल एडमिनिस्ट्रेटिव रिस्पॉन्सिबिलिटीज को सही ढंग से निभाया जाए। इस एक्ट के तहत बंगाल में गवर्नर जनरल का नया पद बनाया गया, जिसे सभी ब्रिटिश टेरिटरीज पर ज्यादा कंट्रोल दिया गया। यह एक बड़ा बदलाव था, क्योंकि इससे पहले बंगाल, मद्रास और बॉम्बे जैसी प्रेसिडेंसीज लगभग इंडिपेंडेंटली काम करती थीं। वॉरेन हेस्टिंग्स, जो उस वक्त बंगाल के गवर्नर थे, पहले गवर्नर जनरल बने। गवर्नर जनरल का टेन्योर पांच साल का तय किया गया और उसे सुप्रीम काउंसिल ऑफ बंगाल के माध्यम से डिसीजंस लेने का अधिकार दिया गया। इस काउंसिल में चार मेंबर्स थे और डिसीजंस बहुमत के आधार पर लिए जाते थे, जिससे कई बार गवर्नर जनरल के फैसले पर रोक भी लग जाती थी। इसके अलावा इस एक्ट के तहत कैलकाटा में सुप्रीम कोर्ट ऑफ जुडिकेचर की भी स्थापना की गई, जो ब्रिटिश लॉ के तहत जस्टिस देता था। इसका काम था ब्रिटिश सब्जेक्ट्स और कुछ भारतीय मामलों में जुडिशियल अथॉरिटी को मेंटेन करना। लेकिन सुप्रीम कोर्ट और कंपनी के एडमिनिस्ट्रेशन के बीच जुरिस्डिक्शन को लेकर काफी कंफ्यूजन था, जिससे दोनों के बीच क्लैशेस होने लगे। यह एक बड़ा सवाल खड़ा हो गया कि क्या इंग्लिश लॉज को इंडियन कॉन्टेक्स्ट में सही तरीके से लागू किया जा सकता है। इस एक्ट में कंपनी के ऑफिसर्स द्वारा किए जा रहे करप्शन को रोकने के लिए भी कुछ स्ट्रिक्ट प्रोविजंस शामिल किए गए। कंपनी के ऑफिसर्स को प्राइवेट ट्रेड करने से मना कर दिया गया, क्योंकि यह करप्शन का एक बड़ा सोर्स बन चुका था। इसका मकसद था कि कंपनी के लोग अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव ड्यूटीज पर ध्यान दें, न कि पर्सनल प्रॉफिट के लिए कंपनी का मिसयूज करें। साथ ही कंपनी के डायरेक्टर्स को यह निर्देश दिया गया कि वे अपने रेवेन्यू, सिविल और मिलिट्री मैटर्स की डिटेल्ड रिपोर्ट्स ब्रिटिश गवर्नमेंट को सबमिट करें, ताकि पार्लियामेंट कंपनी के कामकाज पर बेहतर ओवरसाइट रख सके। लेकिन इन सब एफर्ट्स के बावजूद रेगुलेटिंग एक्ट पूरी तरह से इफेक्टिव नहीं हो पाया। गवर्नर जनरल और उसकी काउंसिल के बीच कॉन्फ्लिक्ट्स, सुप्रीम कोर्ट और कंपनी के एडमिनिस्ट्रेशन के बीच ज्यूरिसडिक्शनल डिस्प्यूट्स और ब्रिटिश इंडिया की गवर्नेंस में ट्रांसपेरेंसी की कमी जैसी समस्याओं ने चीजों को और कॉम्प्लिकेटेड कर दिया। इस एक्ट का मकसद था कि कंपनी के एडमिनिस्ट्रेशन को इंप्रूव किया जाए और उसे ज्यादा अकाउंटेबल बनाया जाए, लेकिन कई बार यह बैलेंसिंग एक्ट सही से काम नहीं कर पाया। इसने फ्यूचर रिफॉर्म्स की जरूरत को और भी साफ कर दिया, जिसमें सत्रह का पिट्स इंडिया एक्ट भी शामिल था, जिसने कंपनी को गवर्नमेंट के ज्यादा डायरेक्ट कंट्रोल में लाने का काम किया।
1773 का रेगुलेटिंग एक्ट हालाँकि परफेक्ट नहीं था, फिर भी यह ब्रिटिश इंडिया के गवर्नेंस में एक बड़ा बदलाव लाने वाला कदम था। इसने पहली बार ब्रिटिश पार्लियामेंट को कंपनी के अफेयर्स में इंटरफियर करने का अधिकार दिया और यह साफ कर दिया कि एक प्राइवेट कंपनी को बिना ओवरसाइट के इतना बड़ा एरिया गवर्न करने नहीं दिया जा सकता। यह एक्ट फ्यूचर रिफॉर्म्स के लिए एक फाउंडेशन बना और ब्रिटिश कॉलोनियल रूल की एस्टेब्लिशमेंट की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम साबित हुआ। इन कंक्लूजन, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 ब्रिटिश इंडिया के इतिहास में एक अहम मोड़ साबित हुआ। इसे कंपनी की फाइनेंशियल और एडमिनिस्ट्रेटिव चैलेंजेस का सामना करने के लिए लाया गया और इसका मकसद कंपनी के गवर्नेंस पर गवर्नमेंट ओवरसाइट को बढ़ाना था। भले ही इस एक्ट को लागू करने में कई चैलेंजेस आए, लेकिन इसने ब्रिटिश गवर्नमेंट को पहली बार इंडिया में डायरेक्टली इंटरवीन करने का मौका दिया। आगे चलकर यह एक्ट फ्यूचर रिफॉर्म्स के लिए एक स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन साबित हुआ और ब्रिटिश कॉलोनियल रूल की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम बना। 18वीं सदी के आखिर में जब ब्रिटिश इन्फ्लुएंस भारत में बढ़ता जा रहा था, लंदन में भी हलचलें तेज हो रही थीं। ईस्ट इंडिया कंपनी, जो कभी भारत पर बिना किसी चैलेंज के राज करती थी, अब करप्शन, फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर्स के बोझ तले दबती जा रही थी। 1773 में ब्रिटिश पार्लियामेंट ने इंटरवीन करते हुए रेगुलेटिंग एक्ट पास किया ताकि कंपनी की बढ़ती ताकत पर कंट्रोल किया जा सके। लेकिन जितनी एक्सपेक्टेशंस इस एक्ट से थीं, उतने रिजल्ट्स नहीं आए। गवर्नर जनरल की काउंसिल और नए बने सुप्रीम कोर्ट कैलकटा के बीच लगातार क्लैशेस होते रहे। लॉ ने क्लैरिटी देने की बजाय और कंफ्यूजन बढ़ा दिया और ब्रिटिश कंट्रोल कमजोर होता दिखा। उधर ब्रिटिश गवर्नमेंट खुद एक बड़े क्राइसिस से जूझ रही थी। अमेरिका में चल रही इंडिपेंडेंस वॉर ने न सिर्फ ब्रिटिश रिसोर्सेज को ड्रेन कर दिया, बल्कि उनकी इनविंसिबिलिटी का मिथक भी तोड़ दिया। अमेरिकन कॉलोनीज को खोने का मतलब सिर्फ एक मिलिट्री डिफीट नहीं था, ये एक वेकअप कॉल था। गवर्नमेंट समझ चुकी थी कि वो अपने एम्पायर में एक और कोलैप्स नहीं झेल सकती, खासकर भारत में, जहाँ से उन्हें रेवेन्यू और रिसोर्सेज मिलते थे। भारत पर कंट्रोल लूज करने का डर, खासकर फ्रांस जैसी राइवल्स के हाथों, लंदन के पॉलिसी मेकर्स के लिए एक बड़ी चिंता थी। कुछ तो करना ही था। कंपनी के अंदर करप्शन और एक्सप्लॉयटेशन की स्टोरीज अब सबके सामने आने लगी थीं। वॉरेन हेस्टिंग्स, जो उस समय गवर्नर जनरल था, पर भी एक्यूजेशंस लग रहे थे। हालाँकि उसका इंपीचमेंट ट्रायल बाद में शुरू हुआ, लेकिन उस समय तक उसकी एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर डिससेटिस्फैक्शन बढ़ रही थी। 1773 के एक्ट से जो हाफ हार्टेड मेजर्स लिए गए थे, वो इन बड़े पैमाने की प्रॉब्लम्स के सामने नाकाफी थे। ब्रिटिश ऑफिशियल्स को अब यकीन हो गया था कि रियल रिफॉर्म्स की जरूरत है और ये सिर्फ कॉस्मेटिक चेंजेस नहीं हो सकते।
लेकिन रिफॉर्म्स का रास्ता आसान नहीं था। चार्ल्स फॉक्स, जो ब्रिटिश पॉलिटिक्स का बड़ा चेहरा था, ने इंडिया को लेकर अपना विजन पेश किया। 1783 में उसने एक बिल इंट्रोड्यूस किया जिसमें कंपनी की टेरिटरीज को सीधे पार्लियामेंट्री कमीशन को सौंपने का प्रपोजल रखा गया। यह प्लान बोल्ड था, शायद जरूरत से भी ज्यादा। इससे न सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी बल्कि क्राउन भी नाराज हो गया। किंग जॉर्ज थर्ड ने फॉक्स के बिल को पॉलिटिकल पावर ग्रैब समझा और राजा के हस्तक्षेप से बिल हाउस ऑफ लॉर्ड्स में फेल हो गया। लेकिन फॉक्स के बिल की फेलियर का मतलब यह नहीं था कि रिफॉर्म्स की जरूरत खत्म हो गई थी। सभी को साफ दिख रहा था कि हालात को सुधारने के लिए कुछ बड़े कदम उठाने होंगे। लंदन में जहां ये डिबेट्स चल रही थी, वहीं इंडिया में भी सिचुएशंस काफी डेलिकेट थे कि फ्रेंच इन्वॉल्वमेंट की पॉसिबिलिटीज बढ़ रही थी, जिससे ब्रिटिश कंट्रोल खतरे में आ सकता था। ईस्ट इंडिया कंपनी, जो पहले से ही इंटरनल स्ट्रगल से जूझ रही थी, इन एक्सटर्नल थ्रेट्स का सामना करने के लिए रेडी नहीं थी। ब्रिटिश गवर्नमेंट को समझ में आ गया था कि इंडिया की डिफेंस और डिप्लोमेसी को कंपनी के भरोसे छोड़ना बहुत बड़ा रिस्क होगा। अब सेंट्रलाइज्ड कंट्रोल की सख्त जरूरत थी। इसी माहौल में विलियम पिट द यंगर एक सॉल्यूशन लेकर आया। 1784 में उसने एक बिल पेश किया जिसे बाद में पिट्स इंडिया एक्ट कहा गया। फॉक्स की कंट्रोवर्शियल योजना से अलग पिट का प्लान एक बैलेंस्ड अप्रोच थी। इस एक्ट ने ईस्ट इंडिया कंपनी की स्ट्रक्चर को तो बरकरार रखा, लेकिन इसमें एक सिग्निफिकेंट चेंज किया गया, बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना। इस बॉडी में हाई रैंकिंग गवर्नमेंट ऑफिशियल्स शामिल थे जो इंडिया में सभी सिविल, मिलिट्री और रेवेन्यू ऑपरेशंस की ओवरसाइट करेंगे। आइडिया सिंपल था, कंपनी को कॉमर्स और ट्रेड संभालने दो, लेकिन पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव पावर गवर्नमेंट के हाथों में रहे। पिट का प्लान बड़ी सावधानी से तैयार किया गया था ताकि कंपनी की पावर्स पर चेक रखा जा सके, बिना उसकी कमर्शियल एक्टिविटीज को कंप्लीटली डिसरप्ट किए। बिल के प्रोविजंस में कई इंपॉर्टेंट चेंजेस शामिल थे। सबसे पहले ड्यूअल सिस्टम ऑफ कंट्रोल का कॉन्सेप्ट पेश किया गया, जिसमें ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ साथ ब्रिटिश गवर्नमेंट का भी डायरेक्ट इन्फ्लुएंस भारत की एडमिनिस्ट्रेशन में स्थापित किया गया। इस एक्ट के तहत बोर्ड ऑफ कंट्रोल को एम्पावर्ड किया गया, जिसमें हाई रैंकिंग गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को इंडिया के सभी मिलिट्री, सिविल और रेवेन्यू मैटर्स पर फाइनल अथॉरिटी दी गई। यह एक्ट कंपनी की कॉमर्स रिलेटेड फंक्शंस को तो बरकरार रखता था, लेकिन पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजंस अब ब्रिटिश गवर्नमेंट की निगरानी में आने लगे थे। एक्ट के अनुसार इंडिया में गवर्नर जनरल की काउंसिल को ट्रिम करके तीन मेंबर्स की कर दी गई, जिसमें कमांडर इन चीफ भी शामिल था। साथ ही बॉम्बे और मद्रास की प्रेसिडेंसीज को बंगाल में गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया, जिससे ब्रिटिश इंडिया की गवर्नेंस सेंट्रलाइज्ड हो गई। एक और सिग्निफिकेंट प्रोविजन यह था कि कंपनी के अग्रेसिव टेरिटोरियल एक्सपेंशन पर रोक लगाई गई, जिससे अननेसेसरी वॉर्स और ट्रीटीज पर कंट्रोल रखा जा सके।
बिल को लेकर काफी डिबेट्स हुई। क्रिटिक्स का मानना था कि नए प्रोविजन से क्राउन और उसके मिनिस्टर्स के हाथ में बहुत ज्यादा पावर आ जाएगी। दूसरी ओर कुछ लोगों को यह चिंता थी कि इससे पार्लियामेंट्री ओवरसाइट कमजोर हो जाएगी। लेकिन इन सबके बावजूद अर्जेंसी ऑफ रिफॉर्म्स और पिट की पॉलिटिकल एक्यूमेन ने बिल को पास करवा ही दिया। यह लॉ एक डिसाइसिव शिफ्ट था जिसने ब्रिटिश गवर्नमेंट को इंडिया की किस्मत का असली मालिक बना दिया। सोचने वाली बात है कि इस एक्ट पर कितना कुछ दांव पर लगा हुआ था। अमेरिकन रेवोल्यूशन की छाया हर डिबेट पर थी। एक एम्पायर को खोने के बाद ब्रिटेन डेस्परेट था कि इंडिया रूपी जुअल को सुरक्षित रखा जाए। पिट्स इंडिया एक्ट सिर्फ एक कानून नहीं था। It was a response to the anxieties and lessons of that era. 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट की फेलियर, अमेरिका में मिली हार, इंडिया में रीजनल पावर्स का बढ़ता दबदबा और फ्रेंच इंटरफेरेंस का डर, ये सभी फैक्टर्स मिलकर इस एक्ट को जरूरी बना रहे थे। 1784 में पिट्स इंडिया एक्ट का पास होना सिर्फ भारत पर ब्रिटिश कंट्रोल को स्ट्रेंथन करने का कदम नहीं था, बल्कि यह ब्रिटिश कॉलोनियल हिस्ट्री में एक टर्निंग पॉइंट था। इसने ब्रिटिश गवर्नमेंट के डायरेक्ट कंट्रोल की नींव रखी, जो आने वाले दशकों में और मजबूत होती गई। जैसे जैसे भारत की गवर्नेंस सेंट्रलाइज्ड होती गई, ब्रिटिश डोमिनेंस का एक नया चैप्टर शुरू हो गया, एक ऐसा चैप्टर जो 1947 में आजादी की सुबह तक चलता रहा। कई मायनों में पिट्स इंडिया एक्ट वो मोमेंट था जब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने सच में भारत में अपने एम्पायर की डोर थाम ली और एक सदी से भी ज्यादा लंबे कॉलोनियल रूल की नींव रख दी। सत्रह का चार्टर एक्ट ब्रिटिश इंडियन इतिहास में एक अहम मोड़ पर आया, जब ईस्ट इंडिया कंपनी का चार्टर अगले 20 साल के लिए रिन्यू हुआ। यह एक्ट पहले के रेगुलेशंस जैसे 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट और सत्रह का पिट्स इंडिया एक्ट पर बेस्ड था। इस एक्ट ने कंपनी की कमर्शियल पावर को बनाए रखा और साथ ही ब्रिटिश सरकार का कंट्रोल भी और मजबूत किया। एक्ट की बहस में कई बड़े नाम शामिल थे, जैसे विलियम पिट द यंगर और हेनरी डंडास, जिनका रोल इस पूरी पावर बैलेंस को डिफाइन करने में बेहद अहम था। सत्रह के चार्टर एक्ट के बहस में कंपनी के कंट्रोल और उसके भारत में बढ़ते इंपैक्ट पर जोर था। ब्रिटिश पार्लियामेंट में डिस्कशंस इस बात पर केंद्रित थीं कि कंट्रोल बोर्ड को कितनी पावर दी जाएगी, जो कि काफी हद तक ब्रिटिश मिनिस्ट्री के इन्फ्लुएंस में था। हेनरी डंडास, जो उस समय कंट्रोल बोर्ड का प्रेसिडेंट था और प्राइम मिनिस्टर विलियम पिट का करीबी सहयोगी था, गवर्नमेंट कंट्रोल के विस्तार के लिए जोर दे रहा था ताकि स्टेबिलिटी बनी रहे और कंपनी के एडमिनिस्ट्रेशन में फैले करप्शन को काबू किया जा सके। लेकिन एडमंड बर्क जैसे क्रिटिक्स ने चिंता व्यक्त की कि अगर बोर्ड को ज्यादा पावर मिलती है तो कंपनी सिर्फ ब्रिटिश सरकार का एक टूल बन जाएगी, जिससे इंडियन रिसोर्सेज का एक्सप्लॉयटेशन बढ़ेगा।
इस डिबेट में पार्लियामेंट्री और रॉयल कंट्रोल के बीच का संघर्ष भी साफ नजर आया। ये एक्ट उस पावर टसल का हिस्सा था जहां पार्लियामेंट इंडियन अफेयर्स पर कंट्रोल चाहती थी और क्राउन अपना इन्फ्लुएंस बरकरार रखना चाहता था। डंडस ने खास तौर पर पार्लियामेंट्री ओवरसाइट को सपोर्ट किया, जबकि क्राउन को बोर्ड में अपॉइंटमेंट्स के जरिए अपना इन्फ्लुएंस बनाए रखने की परमिशन दी गई। कंपनी की ड्यूअल रोल एक कमर्शियल एंटिटी और गवर्निंग बॉडी के रूप में भी एक बड़ा मुद्दा था। इस एक्ट का मकसद इन दोनों फंक्शंस को सेपरेट करना था, जिससे कंपनी अपने बिजनेस ऑपरेशंस जारी रख सके और उसके गवर्नेंस एक्टिविटीज गवर्नमेंटल कंट्रोल के तहत रहें। कंपनी का सीनियर डायरेक्टर चार्ल्स ग्रांट जैसे लोग कंपनी की ऑटोनॉमी बनाए रखने के पक्ष में थे, ये कहते हुए कि उसके पास गवर्नेंस के लिए जरूरी एक्सपर्टीज और ऑन ग्राउंड एक्सपीरियंस है। वहीं बर्क जैसे रिफॉर्मर्स मानते थे कि कंपनी के कमर्शियल इंटरेस्ट्स अक्सर अच्छे एडमिनिस्ट्रेशन के खिलाफ जाते हैं, जिससे वाइड स्प्रेड मिसमैनेजमेंट और एक्सप्लॉयटेशन होता है। सत्रह का चार्टर एक्ट अंततः इन कॉम्पीटिंग इंटरेस्ट्स के बीच एक कॉम्प्रोमाइज था। इसने ब्रिटिश गवर्नमेंट के कंट्रोल को मजबूत किया, जबकि कंपनी को लूक्रेटिव मार्केट्स जैसे चाइना में अपने ट्रेड मोनोपोली को बनाए रखने की इजाजत दी। इस एक्ट ने पिट और डंडस जैसे प्रभावशाली लीडर्स को ब्रिटेन और इंडिया दोनों में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बनाए रखने और इकोनॉमिक इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने की सुविधा दी। हालांकि बर्क जैसे क्रिटिक्स ने यह भी नोट किया कि बढ़े हुए गवर्नमेंटल कंट्रोल के बावजूद इंडियन पॉपुलेस के लिए कोई मीनिंगफुल रिफॉर्म्स नहीं हुए। बहसों में यह साफ था कि ब्रिटिश पॉलिटिकल और इकोनॉमिक इंटरेस्ट्स की ही प्रायोरिटी थी और इंडियन वेलफेयर को नजरअंदाज कर एक्सप्लॉयटेशन का एक और रेगुलेटेड सिस्टम बनाया गया। इस एक्ट के प्रोविजंस को इसी डेलिकेट बैलेंस को ध्यान में रखकर डिजाइन किया गया था। इस एक्ट ने कंपनी का ट्रेड मोनोपोली अगले 20 साल के लिए एक्सटेंड कर दिया, जिससे कंपनी बिना किसी सिग्निफिकेंट कंपटीशन के ब्रिटिश इंडिया के अलग-अलग हिस्सों में अपनी कमर्शियल एक्टिविटीज को जारी रख सके। ये मोनोपोली कंपनी के प्रॉफिट्स और इंडिया में उसके एक्सपेंसिव एडमिनिस्ट्रेटिव और मिलिट्री प्रेजेंस को मेंटेन करने के लिए क्रूशियल थी। व्यापार के अलावा इस एक्ट ने कंपनी के कमर्शियल फंक्शंस और उसके गवर्नेंस रोल को और ज्यादा क्लियर कर दिया। इसमें जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन और सिविल और मिलिट्री अधिकारियों के वेतन के भुगतान के नियम भी शामिल थे। कंपनी के बिजनेस एक्टिविटीज और पॉलिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बीच के अंतर को फॉर्मलाइज करने का मकसद एक ज्यादा ऑर्गेनाइज्ड और स्टेबल गवर्नेंस स्ट्रक्चर तैयार करना था। जुडिशियरी को इंपार्शियल और इफेक्टिव बनाए रखने के लिए जजेस और मैजिस्ट्रेट्स की अपॉइंटमेंट और सैलरी के लिए स्पेसिफिक गाइडलाइंस पेश किए गए। कंट्रोल बोर्ड, जिसका लीडरशिप हेनरी डंडस कर रहा था, को कंपनी के रेवेन्यू कलेक्शन और पॉलिटिकल मैटर्स पर और भी ज्यादा डिसाइसिव पावर्स दी गईं, जिससे ये इंडिया के गवर्नेंस के बारे में डिसीजंस लेने का मुख्य सेंटर बन गया।
इस सिस्टम के तहत कंट्रोल बोर्ड, जो कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के साथ क्लोजली अलाइंड था, लगभग सभी सिग्निफिकेंट पॉलिसी डिसीजंस पर अथॉरिटी रखता था, जैसे रेवेन्यू डिस्ट्रीब्यूशन और एडमिनिस्ट्रेटिव अपॉइंटमेंट्स। इस पावर का सेंट्रलाइजेशन इंडियन अफेयर्स में ब्रिटिश क्राउन और पार्लियामेंट के बढ़ते इन्फ्लुएंस को दर्शाता था, जिससे कंपनी की ऑटोनॉमी गवर्नेंस के मामलों में कम हो गई। इस एक्ट में सिविल और मिलिट्री पर्सनल के संबंध में डिटेल्ड रेगुलेशंस भी पेश किए गए। रैंक और सीनियरिटी के आधार पर पे स्केल्स को स्टैंडर्डाइज किया गया, जिससे कंपनी के एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी में और ज्यादा ऑर्डर और स्टेबिलिटी आई। इन रेगुलेशंस का उद्देश्य डिस्पैरिटीज को एड्रेस करना और करप्शन को प्रिवेंट करना था, जिसमें कंपनी के ऑफिशियल्स द्वारा प्राइवेट ट्रेड को डिस्करेज करना भी शामिल था, एक प्रैक्टिस जिसने पहले बड़े पैमाने पर कॉन्फ्लिक्ट्स ऑफ इंटरेस्ट और एक्सप्लॉयटेशन को बढ़ावा दिया था। Legislative authority governor general in council के हाथों में ही कॉन्सेंट्रेटेड रहा, जिन्हें ब्रिटिश इंडिया में बेटर गवर्नेंस के लिए रेगुलेशंस पास करने की पावर दी गई। हालाँकि सभी लॉज और रेगुलेशंस को ब्रिटेन से अप्रूवल लेना जरूरी था, जिससे अल्टीमेट कंट्रोल ब्रिटिश गवर्नमेंट के हाथ में ही रहा। हालाँकि ये गवर्नेंस सिस्टम कुछ हद तक लोकल डिसीजन मेकिंग की परमिशन देता था, लेकिन इससे ब्रिटिश इंटरेस्ट्स को इंडियन गवर्नेंस से ज्यादा महत्व मिलता रहा। इस एक्ट में इंडियन सब्जेक्ट्स के लिए जस्टिस की भावना बनाए रखने के उद्देश्य से कुछ प्रोविजंस भी शामिल थे, विशेष रूप से लैंड रेवेन्यू और लैंड ओनरशिप के मैटर्स में। हालाँकि ये प्रोविजंस इंडियन फार्मर्स और लैंड ओनर्स को कुछ प्रोटेक्शन देने के लिए प्रतीत होते थे, लेकिन ये लार्जली ब्रिटिश रेवेन्यू कलेक्टर्स और एडमिनिस्ट्रेटर्स के इंटरेस्ट को सेफगार्ड करने के लिए डिजाइन किए गए थे। इन रेगुलेशंस ने लैंड रेवेन्यू कलेक्शन के प्रोसीजर्स को क्लैरिफाई किया, जिससे ब्रिटिश ऑफिशियल्स की अग्रेरियन रिसोर्सेज पर मजबूत पकड़ बनी रहे। हालाँकि इस एक्ट ने लैंड ओनरशिप राइट्स जैसे इश्यूज को एड्रेस किया, लेकिन ये मेजर्स प्राइमरीली रेवेन्यू कलेक्शन को एनहांस करने और इंडिया में इकोनॉमिक रिसोर्सेज पर ब्रिटिश कंट्रोल को सिक्योर करने के उद्देश्य से थे। असल में सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट के प्रोविजंस इंडियन पॉपुलेस के बेनिफिट के लिए जेन्युइन रिफॉर्म्स को इंट्रोड्यूस करने की तुलना में ब्रिटिश डोमिनेंस को सॉलिडिफाई करने के बारे में ज्यादा थे। ये रेगुलेशंस कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी को मेंटेन करने और इंडिया के पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सिस्टम्स में ब्रिटिश गवर्नमेंटल कंट्रोल को और ज्यादा डीपली एम्बेड करने के लिए बनाए गए थे। इस एक्ट के पारित होने पर मिक्स्ड रिएक्शंस आए। डुंडस और पिट जैसे सपोर्टर्स का मानना था कि इससे गवर्नेंस में स्टेबिलिटी और क्लैरिटी आएगी, जबकि बर्क जैसे क्रिटिक्स ने इसकी आलोचना करते हुए कहा कि इससे ब्रिटिश गवर्नमेंट के तहत पावर का सेंट्रलाइजेशन और बढ़ेगा, जिससे कंपनी की ऑटोनॉमी कम हो जाएगी। ईस्ट इंडिया कंपनी, जो चार्ल्स ग्रांट जैसे इन्फ्लुएंशियल इंडिविजुअल्स के लीडरशिप में थी, कंट्रोल बोर्ड के बढ़ते इन्फ्लुएंस के बारे में चिंतित थी। कंपनी को डर था कि उसकी ऑटोनॉमी और कमर्शियल प्रिविलेजेस का इरोजन हो रहा है, लेकिन इन ऑब्जेक्शंस के बावजूद एक्ट पारित हो गया और कंपनी को नए रेगुलेशंस का पालन करना पड़ा।
सत्रह का चार्टर एक्ट ब्रिटिश गवर्नेंस में एक महत्वपूर्ण मोड़ साबित हुआ। इसने गवर्नमेंटल अथॉरिटी को मजबूत किया, जबकि कंपनी को अपने प्रॉफिटेबल ट्रेड ऑपरेशंस को जारी रखने की अनुमति दी। इस एक्ट द्वारा पेश किए गए एडमिनिस्ट्रेटिव फ्रेमवर्क्स, पिट और डंडास जैसी हस्तियों के प्रभाव में कंपनी शासन के शेष काल के दौरान इंडिया के गवर्नेंस को शेप देते रहे और इसके बाद विकसित होने वाले ब्रिटिश कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेशन की नींव रखी। सन 1813 का चार्टर एक्ट ब्रिटिश शासन में एक महत्वपूर्ण मोड़ था, जब ईस्ट इंडिया कंपनी का चार्टर अगले 20 साल के लिए रिन्यू किया गया। यह एक्ट उस समय के बदलते राजनीतिक और आर्थिक परिदृश्य का परिणाम था, जिसमें कंपनी के व्यापारिक अधिकारों और शासन पर सवाल उठ रहे थे। यह एक्ट उस समय आया जब ब्रिटिश अर्थव्यवस्था नेपोलियनिक वॉर्स के बाद रिकवरी कर रही थी और ब्रिटिश मर्चेंट्स भारतीय बाजारों में एक्सेस पाने के लिए ज्यादा इंटरेस्टेड थे। पिछले चार्टर एक्ट से अलग 1813 का चार्टर एक्ट न केवल कंपनी के अधिकारों को रीडिफाइन करता है, बल्कि भारत में व्यापार और सामाजिक गतिविधियों के लिए नए रास्ते भी खोलता है। इस एक्ट की बहस में कई प्रमुख मुद्दे और हस्तियां शामिल थीं, जैसे चार्ल्स ग्रांट, लॉर्ड वेल्सली और ब्रिटिश पार्लियामेंट के अन्य प्रभावशाली सदस्य। 1813 के चार्टर एक्ट का सबसे बड़ा विवाद कंपनी की व्यापारिक मोनोपोली को लेकर था। ब्रिटिश पार्लियामेंट में जबरदस्त डिस्कशंस हुए, जिनका मुख्य मुद्दा था कि क्या कंपनी की मोनोपोली जारी रहनी चाहिए या इसे खत्म कर ब्रिटिश व्यापारियों को भी भारत में व्यापार की अनुमति दी जानी चाहिए। एडम स्मिथ और उसके समर्थकों ने फ्री ट्रेड के पक्ष में दलील दी कि इससे न केवल ब्रिटेन को फायदा होगा, बल्कि भारत में भी व्यापार और आर्थिक गतिविधियों में वृद्धि होगी। दूसरी ओर कंपनी के समर्थकों का तर्क था कि अगर मोनोपोली खत्म की जाती है तो भारत में ब्रिटिश शासन कमजोर हो सकता है और राजस्व पर भी असर पड़ेगा। इस बहस में चार्ल्स ग्रांट जैसे नेता प्रमुख थे, जो मिशनरी एक्टिविटीज को बढ़ावा देने और भारतीय समाज में क्रिश्चियन फेथ का प्रसार करने के लिए इस एक्ट में विशेष प्रावधान चाहते थे। इस बहस के बाद एक्ट में सबसे बड़ा परिवर्तन यह हुआ कि अब कंपनी की मोनोपोली सिर्फ चाइना ट्रेड और टी ट्रेड तक सीमित कर दी गई। बाकी सभी व्यापारिक क्षेत्रों को ब्रिटिश व्यापारियों के लिए खोल दिया गया, जिसका मतलब था कि अब स्वतंत्र ब्रिटिश व्यापारी भी भारत में फ्रीली व्यापार कर सकते थे। इस प्रावधान ने ब्रिटिश व्यापारियों के लिए नई संभावनाओं के द्वार खोले और कंपनी के एकाधिकार को तोड़ दिया, जिससे भारत और ब्रिटेन के बीच ट्रेड डायनामिक्स में बड़ा बदलाव आया। हालांकि कंपनी का पॉलिटिकल कंट्रोल अभी भी बरकरार रहा, जिससे गवर्नेंस और रेवेन्यू के मामलों में उसका दबदबा बना रहा। इसके अलावा इस एक्ट में ब्रिटिश मिशनरीज को भारत में प्रचार और प्रसार की अनुमति दी गई। इससे पहले कंपनी को डर था कि धार्मिक गतिविधियों से भारतीय जनता भड़क सकती है, लेकिन पार्लियामेंट में इसके समर्थकों का तर्क था कि भारतीय समाज में सुधार और शिक्षा के प्रसार के लिए धार्मिक और सामाजिक गतिविधियों को बढ़ावा दिया जाना चाहिए।
चार्ल्स ग्रांट और उसके जैसे अन्य सुधारकों ने इस प्रावधान को कंपनी के चार्टर में शामिल करने के लिए ज़ोर दिया। उसके विचार से इंडियन सोसाइटी में मॉरल और एथिकल रिफॉर्म्स के लिए क्रिश्चियन फेथ का प्रचार ज़रूरी था। इस बदलाव ने भारतीय समाज में रिलीजियस एंगेजमेंट के नए रास्ते खोले। इन सब के साथ कंपनी के व्यापारिक अधिकारों में बदलाव के बावजूद रेवेन्यू और गवर्नेंस के मामलों में उसका कंट्रोल बरकरार रहा। इस एक्ट में रेवेन्यू कलेक्शन के लिए स्पष्ट गाइडलाइंस दी गईं, जिनके तहत लैंड रेवेन्यू सिस्टम्स और टैक्सेशन को सुधारने के प्रावधान किए गए। परमानेंट सेटलमेंट जैसी नीतियों को लागू करने के साथ साथ लैंड रेवेन्यू के नियमों को स्ट्रीमलाइन करने का काम भी इस एक्ट ने किया। इससे ब्रिटिश अधिकारियों को इंडियन अग्रेरियन रिसोर्सेज पर अधिक कंट्रोल मिला और कंपनी की वित्तीय स्थिति मज़बूत हुई। गवर्नर जनरल इन काउंसिल की लेजिस्लेटिव पावर्स को भी और स्पष्ट कर दिया गया। गवर्नर जनरल को किसी भी प्रांत या क्षेत्र के लिए कानून बनाने का अधिकार दिया गया, जिससे भारत पर ब्रिटिश नियंत्रण और भी सख्त हो गया। गवर्नर जनरल और उसके काउंसिल को उन सभी कानूनों को बनाने की शक्ति दी गई, जो एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी और रेवेन्यू मैनेजमेंट के लिए ज़रूरी समझे गए। हालाँकि इन कानूनों को ब्रिटेन से अनुमोदन लेना ज़रूरी था, जिससे अल्टीमेट कंट्रोल ब्रिटिश पार्लियामेंट के हाथ में ही रहा। इस एक्ट में पहली बार भारत में एजुकेशन और पब्लिक वेलफेयर के लिए फंड्स एलोकेट करने की बात भी कही गई। इसमें यह प्रावधान किया गया कि कंपनी अपनी रेवेन्यूज का एक हिस्सा भारतीय समाज में शिक्षा के प्रसार और समाज सुधार के लिए खर्च करेगी। हालाँकि शुरुआत में यह फंड ठीक से इस्तेमाल नहीं हो पाया, लेकिन इस प्रावधान ने फ्यूचर में ब्रिटिश एजुकेशनल पॉलिसीज़ की नींव रखी। कंपनी की जुडिशियल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को भी इस एक्ट के तहत फॉर्मलाइज किया गया। अदालतों और न्यायपालिका में सुधार के लिए स्पेसिफिक प्रोविजंस शामिल किए गए, जिनके तहत कंपनी के अधिकारियों और स्थानीय न्यायाधीशों के लिए नए नियम बनाए गए। इसके साथ ही सिविल और मिलिट्री अधिकारियों के लिए पे स्केल्स को स्टैंडर्डाइज किया गया और करप्शन को रोकने के लिए सख्त निर्देश दिए गए। इसके अलावा कंपनी के अधिकारियों के प्राइवेट ट्रेड में शामिल होने पर सख्त प्रतिबंध लगाए गए ताकि एडमिनिस्ट्रेटिव इंटेग्रिटी बनाए रखी जा सके। कंपनी ने इस एक्ट को मिक्स्ड रिएक्शंस के साथ स्वीकार किया। एक तरफ़ कंपनी को अपना मोनोपोली खोने का डर था, लेकिन दूसरी तरफ़ उसे गवर्नेंस के मामले में अपने अधिकारों को बनाए रखने की राहत भी थी। कंपनी के डायरेक्टर्स ने काफ़ी विरोध किया कि अगर फ्री ट्रेड की अनुमति दी जाती है तो इससे उसकी पावर और रेवेन्यू पर असर पड़ेगा। लेकिन पार्लियामेंट के दबाव और ब्रिटिश व्यापारियों के बढ़ते इन्फ्लुएंस के चलते कंपनी को इन बदलावों को स्वीकार करना पड़ा।
कंपनी ने इस एक्ट में अपने व्यापारिक अधिकारों के कमजोर होने का अंदेशा जताया, लेकिन गवर्नेंस और एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल बरकरार रखने के कारण इसे एक कॉम्प्रोमाइज के रूप में देखा गया। 1813 का चार्टर एक्ट ब्रिटिश इंडियन इतिहास में एक महत्वपूर्ण मोड़ साबित हुआ। इसने न केवल कंपनी की व्यापारिक मोनोपोली को कमजोर किया, बल्कि भारत में रिलीजियस, एजुकेशनल और सोशल रिफॉर्म्स के नए रास्ते खोले। इस एक्ट के जरिए ब्रिटिश व्यापारियों को भारत में नई संभावनाओं का रास्ता मिला, जिससे आगे चलकर भारतीय बाजार और ब्रिटिश व्यापारियों के बीच कंपटीशन और भी बढ़ा। हालाँकि इस एक्ट ने भारत की इकोनॉमी पर ब्रिटिश गुड्स के दबदबे को बढ़ाया, जिससे भारतीय इंडस्ट्रीज, खासकर टेक्सटाइल्स, को नुकसान हुआ। यह एक्ट उस समय के बदलते राजनीतिक और आर्थिक हालात का सटीक प्रतिबिंब था, जिसने ब्रिटिश गवर्नेंस के स्वरूप को नए सिरे से परिभाषित किया। 1833 का चार्टर एक्ट ब्रिटिश शासन में एक अहम मोड़ था, जिसने भारतीय उपमहाद्वीप में कंपनी के शासन और प्रशासन को पूरी तरह से नया रूप दिया। यह एक्ट एक ऐसे दौर में आया जब ब्रिटेन में सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक विचारों में बड़ा बदलाव हो रहा था। ब्रिटिश संसद में कंपनी के व्यापारिक अधिकारों, भारतीय समाज पर उसके प्रभाव और ब्रिटिश शासन के उद्देश्य पर गहन बहस हो रही थी। यह बहस न सिर्फ ब्रिटिश सांसदों और विचारकों के बीच थी, बल्कि इससे जुड़े बड़े नामों जैसे Thomas Babington Macaulay, James Mill, Lord William Bentinck और चार्ल्स ग्रांट की भी इसमें अहम भूमिका थी। 1813 के चार्टर एक्ट के बाद अगले दो दशकों में कई बड़े बदलाव हुए। ब्रिटेन में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन तेजी से आगे बढ़ रहा था, जिसने न सिर्फ ब्रिटेन की आर्थिक संरचना को बदला, बल्कि राजनीतिक और बौद्धिक दृष्टिकोण को भी नए सिरे से गढ़ा। एक ओर जहाँ ब्रिटेन की इकोनॉमी का इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा था, वहीं दूसरी ओर नए आर्थिक सिद्धांतों का उदय हुआ, जिनमें फ्री ट्रेड और लेसे फेयर को प्रमुखता दी जाने लगी। अब ब्रिटिश व्यापारियों और उद्यमियों को यह महसूस होने लगा था कि ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापारिक मोनोपोली उनके व्यापारिक हितों के आड़े आ रहा है। उन्हें लगता था कि अगर इंडिया का बाजार उनके लिए खुला हो तो वे वहाँ से बड़े मुनाफे कमा सकते हैं। इसीलिए कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त करने की मांग पार्लियामेंट में जोर पकड़ने लगी। ये मांग ब्रिटेन में नए उद्योगपतियों और व्यापारिक घरानों के बीच से भी उठ रही थी, जो इंडिया के विशाल उपभोक्ता और कच्चे माल के बाजार तक पहुँचना चाहते थे। इस इंटेलेक्चुअल और पॉलिटिकल क्लाइमेट में जेम्स मिल जैसे विचारकों का उदय हुआ, जो मानते थे कि एक अधिक सेंट्रलाइज्ड और एफिशिएंट प्रशासन की आवश्यकता है, जिससे ब्रिटिश इंडिया को बेहतर ढंग से चलाया जा सके। मिल का तर्क था कि कंपनी के व्यापारिक हित अब ब्रिटिश क्राउन के शासन में बाधा बन रहे हैं और कंपनी की भूमिका केवल एक एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी तक सीमित होनी चाहिए। मिल का यह दृष्टिकोण उन कई चर्चाओं और बहसों में उभर कर सामने आया, जो 1830 के दशक की शुरुआत में पार्लियामेंट में कंपनी के चार्टर की समीक्षा के समय हो रही थी।
1830 के दशक की शुरुआत में जब ब्रिटिश संसद में कंपनी के चार्टर की समीक्षा की बात आई, तब यह स्पष्ट हो गया कि अब कंपनी का व्यापारिक मोनोपोली समाप्त करने का समय आ गया है। पार्लियामेंट में कई इन्फ्लुएंशियल सांसदों और विचारकों के बीच गहन चर्चाएँ शुरू हुई, जिनमें मैकॉले और मिल जैसे लोग भी शामिल थे। मैकॉले ने विशेष जोर दिया कि अगर ब्रिटिश शासन को भारत में स्थायित्व और वैधता प्रदान करनी है तो कानूनी और शैक्षिक सुधारों को प्राथमिकता देनी होगी। मैकॉले का मानना था कि अगर इंडिया को सिविलाइज करना है तो वहाँ वेस्टर्न एजुकेशन और अंग्रेजी भाषा का प्रसार जरूरी है। उसका यह तर्क था कि भारतीय समाज को मॉडर्न बनाने के लिए ब्रिटिश वैल्यूज और संस्कृति का विस्तार करना अनिवार्य है। इसी विचारधारा के तहत मैकॉले ने अपना प्रसिद्ध मिनट ऑन इंडियन एजुकेशन पेश किया, जिसमें भारतीय शिक्षा प्रणाली में अंग्रेजी भाषा को अनिवार्य रूप से बढ़ावा देने की बात कही गई। उसका मानना था कि वेस्टर्न एजुकेशन से न केवल ब्रिटिश शासन को स्थायित्व मिलेगा, बल्कि यह भारतीय समाज में ब्रिटिश लॉयलिस्ट्स का एक वर्ग भी तैयार करेगा। इसी दौरान राजनीतिक और बौद्धिक माहौल में कई बड़े विचारक उभरकर सामने आए। चार्ल्स ग्रांट जैसे लोगों का मानना था कि कंपनी का व्यापारिक मोनोपोली अब एक बोझ बन चुका है और इसे खत्म कर ब्रिटिश क्राउन को सीधे प्रशासनिक नियंत्रण स्थापित करना चाहिए। ग्रांट का तर्क था कि कंपनी अब व्यापारिक लाभ के बजाय राजनीतिक और प्रशासनिक हितों को प्राथमिकता दे। इन विचारों के बीच पार्लियामेंट में कई बार व्यापारिक और प्रशासनिक हितों के बीच संघर्ष देखने को मिला। मैकॉले का तर्क भी यही था कि अगर ब्रिटिश शासन को भारत में लंबे समय तक बनाए रखना है तो कंपनी को एक प्योरली एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बना देना चाहिए और उसके व्यापारिक मोनोपोली को समाप्त कर देना चाहिए। मैकॉले ने एक बार कहा था, We must teach the natives of India to appreciate British laws, British institutions and the English language, for it is the only way to establish our dominance in the long run. इस तर्क ने ब्रिटिश संसद में काफी प्रभाव डाला और कंपनी की भूमिका को केवल प्रशासनिक कार्यों तक सीमित करने की दिशा में एक बड़ा कदम उठाया गया। आखिरकार 1833 का चार्टर एक्ट लाया गया, जिसे सेंट हेलेना एक्ट भी कहा गया। इस एक्ट के माध्यम से कंपनी का व्यापारिक अधिकार पूरी तरह समाप्त कर दिया गया और उसे सिर्फ एक प्रशासनिक इकाई बना दिया गया। अब कंपनी का मुख्य कार्य ब्रिटिश क्राउन के लिए भारत का प्रशासन करना रह गया। इस बदलाव के साथ कंपनी की सत्ता का व्यावसायिक पक्ष खत्म हो गया और यह ब्रिटिश क्राउन की एक एजेंसी बन गई। इस एक्ट के तहत सबसे बड़ा परिवर्तन यह था कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को अब गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का दर्जा दिया गया। लॉर्ड विलियम बेंटिंक इस पद पर नियुक्त हुए और उन्हें पूरे ब्रिटिश इंडिया के लिए कानून बनाने और प्रशासनिक फैसले लेने की शक्ति दी गई। यह बदलाव भारतीय प्रशासन में एक केंद्रीय शक्ति की स्थापना का संकेत था। मैकॉले, जो इस समय गवर्नर जनरल की काउंसिल में लॉ मेंबर बने, ने भारतीय कानून प्रणाली में व्यापक बदलावों की नींव रखी। मैकॉले के प्रयासों से इंडियन पीनल कोड और।
अन्य कानूनों की रचना हुई जिसने भारत में कानून के कोडिफिकेशन को बढ़ावा दिया। इसके अलावा इस एक्ट ने सामाजिक मुद्दों पर भी ध्यान दिया। पहली बार यह प्रावधान किया गया कि भारतीयों को बिना किसी भेदभाव के सरकारी सेवाओं में नियुक्त किया जा सकता है, चाहे उनका धर्म, जाति, जन्मस्थान या रंग कुछ भी हो। हालाँकि इस प्रावधान को लागू करने में समय लगा, लेकिन यह एक महत्वपूर्ण घोषणा थी जो आगे चलकर सामाजिक समानता की दिशा में एक कदम साबित हुई। मैकॉले ने इस प्रावधान का समर्थन करते हुए कहा था कि ब्रिटिश शासन का एक मुख्य उद्देश्य भारतीय समाज को सिविलाइज करना है और इसके लिए उन्हें समान अवसर प्रदान करना जरूरी है। इस समय एक और बड़ा मुद्दा यह था कि बंगाल प्रेसिडेंसी को दो हिस्सों में बांटने की योजना थी। हालाँकि तत्कालीन परिस्थितियों के कारण यह विभाजन टल गया और इसके बजाय नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंसेस के लिए एक लेफ्टिनेंट गवर्नर की नियुक्ति की गई। इससे प्रशासनिक ढांचे में सुधार के प्रयास किए गए, लेकिन केंद्रीय सत्ता को बनाए रखने के उद्देश्य से यह विभाजन बाद में लागू हुआ। चार्टर एक्ट 1833 ने कंपनी के व्यापारिक मोनोपोली को पूरी तरह समाप्त कर दिया। चाइना ट्रेड और टी ट्रेड पर कंपनी का एकाधिकार खत्म कर दिया गया और फ्री ट्रेड की व्यवस्था लागू की गई। इससे ब्रिटिश व्यापारियों को भारतीय बाजारों में आने का मौका मिला और भारत की अर्थव्यवस्था पर उनका दबदबा बढ़ गया। हालाँकि इससे भारतीय कारीगरों और उद्योगों को बड़ा नुकसान हुआ, क्योंकि सस्ते ब्रिटिश गुड्स ने स्थानीय बाजार पर कब्जा कर लिया। इस एक्ट का एक और महत्वपूर्ण पहलू यह था कि कंपनी की संपत्ति अब क्राउन के लिए ट्रस्ट में रखी गई, जिससे ब्रिटिश शासन को और भी मजबूत किया गया। कंपनी का मुख्यालय अब पूरी तरह से लंदन में केंद्रित हो गया और उसकी सारी शक्तियाँ ब्रिटिश क्राउन के अधीन आ गईं। हालाँकि कंपनी के पास अब भी पेट्रोनेज पावर्स थीं, जिससे वह प्रशासन में अपने प्रभाव को बनाए रख सकती थी। यह एक तरह का कॉम्प्रोमाइज था ताकि ब्रिटिश क्राउन के अधीन बहुत ज्यादा सत्ता केंद्रित न हो जाए। 1833 का चार्टर एक्ट ब्रिटिश इंडियन इतिहास में एक निर्णायक मोड़ साबित हुआ। इसने कंपनी के व्यापारिक युग का अंत कर इसे एक प्योरली एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बना दिया। इस एक्ट ने न सिर्फ ब्रिटिश क्राउन का नियंत्रण मजबूत किया, बल्कि भारतीय समाज और प्रशासन में भी बड़े बदलावों की नींव रखी। यह एक्ट उस इंटेलेक्चुअल क्लाइमेट का प्रतीक था जहाँ ब्रिटिश थिंकर्स और एडमिनिस्ट्रेटर्स भारतीय समाज को अपने सिद्धांतों के अनुरूप ढालने का प्रयास कर रहे थे। इस एक्ट के साथ मैकॉले, मिल और बेंटिंक जैसे लोगों का नाम हमेशा के लिए जुड़ गया। इस समय की बहसों, चर्चाओं और इंटेलेक्चुअल डिस्कशंस ने ब्रिटिश कॉलोनियल गवर्नेंस का नया चेहरा तैयार किया, जो आगे चलकर भारत में प्रशासनिक सुधारों का आधार बना। यह बदलाव एक नए राजनीतिक और प्रशासनिक युग की शुरुआत थी, जिसमें व्यापारिक हितों की तुलना में शासन को प्राथमिकता दी गई।
अठारह का चार्टर एक्ट ब्रिटिश शासन में एक और निर्णायक परिवर्तन का प्रतीक था। यह वह दौर था जब भारतीय उपमहाद्वीप में कंपनी का शासन राजनीतिक, एडमिनिस्ट्रेटिव और सोशल चैलेंजेस से जूझ रहा था। 1833 के चार्टर एक्ट के दो दशक बाद ब्रिटिश पार्लियामेंट ने फिर से ईस्ट इंडिया कंपनी के चार्टर की रिव्यू की। इस बार चर्चाओं में न केवल एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स की बात उठी, बल्कि ब्रिटिश शासन की लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजीज पर भी गहन विचार किया गया। 1833 और अठारह के बीच का समय ब्रिटिश इंडियन हिस्ट्री में एक ऐसा दौर था जिसने इंडियन सब कॉन्टिनेंट में गवर्नेंस की दिशा को पूरी तरह से बदल दिया। यह वह समय था जब ईस्ट इंडिया कंपनी की भूमिका धीरे धीरे एक कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन से एक एडमिनिस्ट्रेटिव एंटिटी में बदल रही थी। 1833 के चार्टर एक्ट के बाद ब्रिटिश क्राउन के कंट्रोल और कंपनी के एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर में कई महत्वपूर्ण बदलाव आए, जो आगे चलकर अठारह के रिबेलियन और उसके बाद के एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस की नींव रखे। 1830 के दशक के बाद ब्रिटेन में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन अपने चरम पर थी। ब्रिटेन का फोकस अब पूरी तरह से ग्लोबल ट्रेड, कॉलोनियल एक्सपेंशन और पॉलिटिकल डोमिनेंस पर केंद्रित था। ईस्ट इंडिया कंपनी, जिसने पहले कमर्शियल इंटरेस्ट्स के आधार पर इंडिया पर शासन किया था, अब एक एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बन चुकी थी, लेकिन इस बदलाव ने कई चैलेंजेस भी पैदा किए। कंपनी को अब सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन और लॉ एंड ऑर्डर बनाए रखने का काम करना था, लेकिन इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी, लगातार मिलिट्री कैंपेन्स और एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर्स ने कंपनी की क्रेडिबिलिटी पर सवाल खड़े कर दिए थे। इस दौर में ब्रिटिश गवर्नेंस के अंदर लिबरल और कंजर्वेटिव आइडियोलॉजीज के बीच कॉन्फ्लिक्ट बढ़ गया। लिबरल थिंकर्स और रिफॉर्मर्स का मानना था कि ब्रिटिश इंडिया को एक अधिक सेंट्रलाइज्ड और एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन की जरूरत है। जेम्स मिल जैसे विचारकों का इन्फ्लुएंस अभी भी महसूस किया जा रहा था, जिन्होंने एक स्ट्रॉन्ग एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर की वकालत की थी। वहीं दूसरी ओर इंडिया में ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेटर्स का भी मानना था कि इंडियन टेरिटरीज में कंपनी का एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल बनाए रखने के लिए बड़े रिफॉर्म्स की जरूरत है। 1830 के दशक के अंत और 1840 के दशक की शुरुआत में लॉर्ड विलियम बेंटिंक और लॉर्ड ऑकलैंड जैसे गवर्नर जनरल्स ने सोशल और इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की दिशा में कदम उठाए, लेकिन इन रिफॉर्म्स का इंपैक्ट लिमिटेड रहा। 1840 के दशक में सबसे सिग्निफिकेंट इवेंट्स में से एक थी एंग्लो सिख वॉर्स, जिनका असर पूरे नॉर्थ इंडिया में हुआ। इस एक्सपेंशन के साथ ही कंपनी को मोर रिसोर्सेज और एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन की आवश्यकता महसूस हुई, जिससे ब्रिटिश क्राउन का इंटरफेरेंस बढ़ गया। इस समय ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन में लॉर्ड डलहौजी का उदय हुआ, जिसने 1848 से 1856 तक गवर्नर जनरल के रूप में कार्य किया। डलहौजी को एक रिफॉर्मर के रूप में जाना जाता है, जिसने इंडिया में कई एडमिनिस्ट्रेटिव और इंफ्रास्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स इंप्लीमेंट किए।
डलहौजी की डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, जिसके तहत बिना वारिस वाले इंडियन स्टेट्स को ब्रिटिश टेरिटरीज में एनेक्स कर लिया जाता था, ने कंपनी के कंट्रोल को और बढ़ा दिया। हालाँकि यह पॉलिसी इंडियन रूलर्स के बीच डिसकंटेंट और रिबेलियन का कारण भी बनी। डलहौजी के टेन्योर में ही इंडियन रेलवेज और टेलीग्राफ का विस्तार हुआ, जिसने ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन को और सेंट्रलाइज्ड और एफिशिएंट बना दिया। डलहौजी के रिफॉर्म्स के बावजूद कंपनी के शासन की लिमिटेशंस भी साफ नजर आने लगी। एडमिनिस्ट्रेटिव करप्शन, इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी और बढ़ते मिलिट्री एक्सपेंडिचर्स ने कंपनी की फाइनेंशियल कंडीशन को वीकन कर दिया। ब्रिटिश क्राउन के अंदर भी यह डिस्कशन होने लगी कि अब कंपनी के चार्टर को बिना किसी फिक्स्ड पीरियड के रिन्यू किया जाए, ताकि क्राउन को फ्लेक्सिबिलिटी मिले और जरूरत पड़ने पर कंपनी के एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल को खत्म किया जा सके। यही माइंडसेट अठारह के चार्टर एक्ट में स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। अठारह का चार्टर एक्ट इन सभी इवेंट्स और सर्कमस्टेंसेस का परिणाम था। इस एक्ट के तहत कंपनी के चार्टर को बिना किसी फिक्स्ड टर्म के रिन्यू किया गया, जिससे यह साफ हो गया कि अब ब्रिटिश क्राउन कंपनी को एक परमानेंट एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट के रूप में नहीं देख रही थी। इसके साथ ही गवर्नर जनरल की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में एक नया मेंबर जोड़ा गया, जिसे स्पेसिफिकली लेजिस्लेटिव फंक्शंस के लिए अपॉइंट किया गया। डलहौजी के टेन्योर में इस बदलाव ने कंपनी के गवर्नेंस को और प्रोफेशनल और इफेक्टिव बनाने की दिशा में कदम बढ़ाए। इस चार्टर एक्ट ने कंपनी के कमर्शियल फंक्शंस को पूरी तरह समाप्त कर दिया। अब कंपनी का एकमात्र उद्देश्य एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस का संचालन करना था। ट्रेड से जुड़े सभी कार्य समाप्त कर दिए गए थे, जिससे यह साफ हो गया कि अब कंपनी का कोई इकोनॉमिक इंटरेस्ट नहीं है और यह केवल ब्रिटिश क्राउन की एक एजेंसी बनकर रह गई है। यह कदम ब्रिटिश क्राउन द्वारा कंपनी के कंट्रोल को धीरे धीरे समाप्त करने की दिशा में एक और सिग्निफिकेंट स्टेप था। गवर्नर जनरल की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में बड़ा बदलाव किया गया। अब इस काउंसिल में एक नया लेजिस्लेटिव मेंबर जोड़ा गया, जिसका काम सिर्फ लॉ मेकिंग प्रोसेस को देखना था। इस परिवर्तन से काउंसिल के फंक्शंस में एक प्रोफेशनल और स्ट्रक्चर्ड अप्रोच आया। काउंसिल में जोड़ा गया यह नया मेंबर, जिसका काम विशेष रूप से कानून से संबंधित था, ब्रिटिश इंडिया में लॉ मेकिंग की प्रक्रिया को अधिक ऑर्गेनाइज्ड और इफेक्टिव बनाने की दिशा में उठाया गया एक महत्वपूर्ण कदम था। इस एक्ट के तहत सिविल सर्विसेज में भी एक बड़ा बदलाव किया गया। पहली बार सिविल सर्विसेज में ओपन कंपटीशन की शुरुआत की गई, जिसमें इंडियंस को भी पार्टिसिपेट करने की अनुमति दी गई। हालाँकि यह प्रोसेस पूरी तरह से फेयर नहीं थी, क्योंकि एग्जामिनेशन ब्रिटेन में आयोजित होती थी और एग्जाम का मीडियम इंग्लिश था, जिससे ब्रिटिश कैंडिडेट्स को नेचुरल एडवांटेज मिलता था। इसके बावजूद यह एक इंपॉर्टेंट स्टेप था, जिसने आगे चलकर इंडियंस को एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में पार्टिसिपेशन का मौका दिया।
इंडियन प्रोविंसेस की स्ट्रक्चर में बदलाव की अनुमति भी इस एक्ट के माध्यम से दी गई। ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन को अब अथॉरिटी मिली कि वे नए प्रोविंसेस बना सकें या एग्जिस्टिंग प्रोविंसेस का रिस्ट्रक्चरिंग कर सकें। इससे ब्रिटिश क्राउन को इंडियन टेरिटोरीज में अधिक फ्लेक्सिबिलिटी मिली, जिससे वे अपने एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल को बेटर तरीके से इंप्लीमेंट कर सके। यह प्रोविजन ब्रिटिश इंडिया के गवर्नेंस को अधिक सेंट्रलाइज्ड और ऑर्गेनाइज्ड बनाने की दिशा में एक और कदम था। इस एक्ट ने गवर्नर जनरल इन काउंसिल को पूरे ब्रिटिश इंडिया में लॉज इनैक्ट करने की ब्रॉड अथॉरिटी प्रदान की। इससे पहले लॉ मेकिंग की पावर्स प्रोविंशियल लेवल पर लिमिटेड थी, लेकिन इस प्रोविजन ने ब्रिटिश क्राउन के अधीन सभी इंडियन रीजन्स में यूनिफॉर्म लॉज लागू करने का रास्ता साफ किया। इससे ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन को इंडियन रीजन्स पर अपना कंट्रोल और भी स्ट्रेंथन करने का अपॉर्चुनिटी मिला, जिससे एडमिनिस्ट्रेटिव सेंट्रलाइजेशन को और बल मिला। अठारह का charter act British Indian history में एक सिग्निफिकेंट टर्निंग पॉइंट था। इसने कंपनी के एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल को बनाए रखा, लेकिन इसके साथ ही क्राउन के इंटरफेरेंस का पाथ भी क्लियर किया। यह एक्ट उन चेंजेस की शुरुआत थी जो आगे चलकर कंपनी के शासन के एंड और ब्रिटिश क्राउन के डायरेक्ट रूल की दिशा में बढ़े। इस दौर ने न केवल ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन के स्ट्रक्चर को बदला, बल्कि इंडियन पॉपुलेशन के अंदर बढ़ते डिसकंटेंट और रिबेलियन की भावना को भी जन्म दिया, जो आगे चलकर अठारह के रिबेलियन का कारण बनी। अठारह के विद्रोह के बाद ब्रिटिश शासन के लिए भारत में सत्ता का संतुलन बनाए रखना एक बड़ी चुनौती बन गया। यह विद्रोह, जिसे first war of Indian independence के रूप में भी जाना जाता है, ने ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन की कमजोरियों को उजागर कर दिया। भारतीय सैनिकों, किसानों और शासकों द्वारा कंपनी के खिलाफ विद्रोह की यह लहर ब्रिटिश प्रशासन के लिए एक बड़ा झटका थी। कंपनी के प्रशासनिक ढांचे और नीतियों के प्रति भारतीय जनता में बढ़ते असंतोष ने स्पष्ट कर दिया था कि अब ब्रिटिश क्राउन को सीधे हस्तक्षेप करना होगा। यही वह पृष्ठभूमि थी जिसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह अस्तित्व में आया। अठारह के विद्रोह के बाद ब्रिटिश क्राउन और पार्लियामेंट ने महसूस किया कि अब ईस्ट इंडिया कंपनी के माध्यम से भारत पर शासन करना संभव नहीं है। कंपनी के नेतृत्व में लगातार असफलताओं और विद्रोह को संभालने में नाकामी के कारण ब्रिटिश क्राउन को यह तय करना पड़ा कि कंपनी के शासन को समाप्त किया जाए और भारतीय उपमहाद्वीप पर सीधे नियंत्रण स्थापित किया जाए। इसी उद्देश्य से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह लाया गया, जिसने ब्रिटिश इंडिया में प्रशासनिक संरचना को पूरी तरह बदल दिया। इस एक्ट के सबसे महत्वपूर्ण प्रावधान में से एक था ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन का आधिकारिक अंत। 250 वर्षों तक भारतीय उपमहाद्वीप पर शासन करने वाली कंपनी का प्रशासनिक अधिकार अब पूरी तरह से ब्रिटिश क्राउन को सौंप दिया गया। यह एक निर्णायक कदम था जिसने इंडिया के गवर्नेंस को अब सीधे ब्रिटिश पार्लियामेंट और क्राउन के अधीन कर दिया।
अब इंडिया का प्रशासन ब्रिटिश क्राउन द्वारा नियुक्त secretary of state for India के हाथों में था, जो ब्रिटिश पार्लियामेंट को जवाबदेह था। यह सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एक पावरफुल फिगर था, जिसे इंडिया के एडमिनिस्ट्रेशन के सभी मामलों में सुप्रीम कंट्रोल हासिल था। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की सहायता के लिए पंद्रह सदस्यों की एक इंडियन काउंसिल बनाई गई, जिसमें कंपनी के पूर्व डायरेक्टर्स और हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स शामिल थे। इस काउंसिल का काम था सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को सलाह देना और इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन के फैसलों में मदद करना। इस काउंसिल के गठन का उद्देश्य था कि ब्रिटिश क्राउन के नियंत्रण में भी कंपनी के अक्यूमुलेटेड एक्सपीरियंस और नॉलेज को प्रशासन में बनाए रखा जाए। हालाँकि अंतिम निर्णय का अधिकार सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के पास ही था, जो एक सेंट्रलाइज्ड गवर्नेंस स्ट्रक्चर की नींव रखता था। गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, जो अब वाइसरॉय कहलाया जाने लगा, को ब्रिटिश क्राउन का प्रत्यक्ष प्रतिनिधि बना दिया गया। वाइसरॉय का काम केवल एग्जीक्यूटिव पावर्स को लागू करना नहीं था, बल्कि वह ब्रिटिश क्राउन का अथॉरिटी और प्रेस्टीज भी दर्शाता था। लॉर्ड कैनिंग, जो अठारह के विद्रोह के समय गवर्नर जनरल था, भारत का पहला वाइसरॉय बना। अब वाइसरॉय का कार्य केवल प्रशासनिक फैसलों तक सीमित नहीं था, बल्कि वह ब्रिटिश इंटरेस्ट्स को बनाए रखने और इंडियन टेरिटरीज में लॉ एंड ऑर्डर को सुनिश्चित करने के लिए पूरी तरह उत्तरदायी था। वाइसरॉय की पावर्स में भी वृद्धि की गई और उसे डायरेक्ट कम्युनिकेशन के माध्यम से क्राउन के साथ संपर्क बनाए रखने की अनुमति दी गई। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह का एक और महत्वपूर्ण पहलू था एडमिनिस्ट्रेटिव सेंट्रलाइजेशन। अब सभी एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स को ब्रिटिश क्राउन के अधीन सेंट्रलाइज्ड किया गया। प्रोविंसेस और प्रेसिडेंसीज के गवर्नर्स अब सीधे वाइसरॉय को रिपोर्ट करते थे, जो बदले में सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को रिपोर्ट करता था। इससे ब्रिटिश क्राउन का नियंत्रण और मजबूत हो गया और इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन में एक सेंट्रलाइज्ड और हायरार्किकल स्ट्रक्चर की स्थापना हुई। इस एक्ट के तहत इंडियन आर्मी को भी ब्रिटिश क्राउन के अधीन कर दिया गया। पहले कंपनी की अपनी प्राइवेट आर्मी होती थी, लेकिन अब इंडियन आर्मी को ब्रिटिश आर्मी का हिस्सा बना दिया गया, जिससे मिलिट्री कंट्रोल पूरी तरह से क्राउन के हाथों में आ गया। यह बदलाव विद्रोह के बाद सुरक्षा और स्टेबिलिटी सुनिश्चित करने के उद्देश्य से किया गया था। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह ने न केवल एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर को बदला, बल्कि यह ब्रिटिश गवर्नेंस में अकाउंटेबिलिटी और कंट्रोल को भी बढ़ाता है। ब्रिटिश पार्लियामेंट को अब इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन पर पूरी निगरानी रखने की शक्ति थी, जिससे अब भारत की गवर्नेंस ब्रिटिश इंटरेस्ट्स के अनुरूप संचालित की जा सकती थी। इस एक्ट ने क्राउन रूल की शुरुआत की, जो अगले नब्बे वर्षों तक भारतीय उपमहाद्वीप पर ब्रिटिश एम्पायर का प्रतीक बना रहा। अंत में इस एक्ट ने ब्रिटिश पार्लियामेंट को इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन पर पूरी निगरानी रखने की शक्ति दी। अब इंडियन गवर्नेंस पूरी तरह से ब्रिटिश इंटरेस्ट के अनुसार संचालित हो सकती थी।
सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और इंडियन काउंसिल के माध्यम से ब्रिटिश पार्लियामेंट का इन्फ्लुएंस और भी बढ़ गया, जिससे गवर्नेंस में ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी को सुनिश्चित किया जा सके। इस कदम ने ब्रिटिश क्राउन के रूल को इंस्टीट्यूशनलाइज्ड किया और इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन को क्राउन रूल के अधीन लाकर ब्रिटिश एम्पायर के सेंट्रलाइज्ड कंट्रोल की दिशा में एक डिसाइसिव स्टेप लिया।
1861 का इंडियन काउंसिल्स एक्ट वह कानून था जिसने ब्रिटिश इंडिया में गवर्नेंस को एक नई दिशा दी। अठारह के विद्रोह और उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह के लागू होने के बावजूद ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन के सामने कई चुनौतियां थीं। विद्रोह के बाद ब्रिटिश क्राउन ने ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त कर दिया और सीधे शासन की बागडोर अपने हाथों में ले ली थी। लेकिन इसके साथ ही यह भी स्पष्ट हो गया कि भारतीय जनता में असंतोष बढ़ रहा था। यही वह पृष्ठभूमि थी जिसमें इंडियन काउंसिल्स एक्ट 1861 लाया गया, जिसका उद्देश्य ब्रिटिश इंडिया की लेजिस्लेटिव प्रोसेस में सुधार करना और उसमें कुछ हद तक इंडियन रिप्रेजेंटेशन को शामिल करना था। इस एक्ट के तहत गवर्नर जनरल की एग्जीक्यूटिव काउंसिल को लेजिस्लेटिव पर्पसेस के लिए पुनर्गठित किया गया। अब काउंसिल में नॉन ऑफिशियल मेंबर्स को भी शामिल किया गया, जिनमें कुछ इंडियन रिप्रेजेंटेटिव्स भी थे। यह पहली बार था जब ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन ने इंडियन वॉइसेस को शासन में शामिल करने का प्रयास किया। हालांकि यह केवल सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन था। इन नॉन ऑफिशियल मेंबर्स का चयन गवर्नर जनरल द्वारा ही किया जाता था और उनका रोल प्राइमरीली एडवाइजरी नेचर का था। ब्रिटिश अथॉरिटीज का यह एक टैक्टिकल मूव था, जिसके माध्यम से वो इंडियन एलीट के एक हिस्से को प्रशासनिक प्रक्रिया का हिस्सा बनाकर डिसकंटेंट को कम करना चाहते थे। लेकिन वास्तविक डिसीजन मेकिंग पावर्स अभी भी ब्रिटिश ऑफिशियल्स के हाथों में ही रहीं। हालांकि इंडियन रिप्रेजेंटेशन मुख्य रूप से सिंबॉलिक थी, इसने भविष्य में होने वाली पॉलिटिकल डिमांड्स और रिप्रेजेंटेटिव गवर्नेंस की दिशा में पहला कदम रखा। इस एक्ट के तहत कुछ प्रमुख भारतीय जैसे बनारस के राजा, पटियाला के महाराजा और सर दिनकर राव को काउंसिल्स में शामिल किया गया। इन अपॉइंटमेंट्स ने इंडियन एलीट को ब्रिटिश गवर्नेंस के कामकाज का अनुभव दिया और राजनीतिक चेतना को बढ़ावा दिया। धीरे धीरे इस लिमिटेड रिप्रेजेंटेशन ने भारतीय राष्ट्रीयता और स्वतंत्रता की मांगों को एक नई दिशा दी। इस एक्ट ने डिसेंट्रलाइजेशन का भी प्रयास किया, जिसके तहत प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल्स की स्थापना का प्रावधान किया गया। मद्रास, बॉम्बे और बंगाल जैसी प्रमुख प्रेसिडेंसीज में इन काउंसिल्स का गठन किया गया। इसका प्राइमरी उद्देश्य लोकल इश्यूज को बेहतर तरीके से एड्रेस करना था, लेकिन यह डिसेंट्रलाइजेशन भी ब्रिटिश कंट्रोल के तहत केयरफुली स्ट्रक्चर्ड था। लोकल गवर्नेंस को कुछ ऑटोनॉमी दी गई, लेकिन ब्रिटिश क्राउन का अल्टीमेट कंट्रोल इंटैक्ट रहा। इस डिसेंट्रलाइजेशन ने ब्रिटिश रूल को ग्रास रूट्स लेवल पर मजबूत करने में मदद की और लोकल रेजिस्टेंस को नियंत्रित करने का एक साधन बना।
हालाँकि यह डिसेंट्रलाइजेशन असल में कंट्रोल्ड डिसेंट्रलाइजेशन थी, जिसमें सेंट्रल अथॉरिटी के पास अल्टीमेट डिसीजन मेकिंग पावर बनी रही। इससे प्रोविंशियल काउंसिल्स को कुछ लेजिस्लेटिव ऑटोनॉमी मिली, लेकिन उनका वास्तविक अधिकार सीमित ही रहा। इंडियन रिप्रेजेंटेशन के लिए यह एक्ट एक महत्वपूर्ण मोड़ था, क्योंकि पहली बार ब्रिटिश इंडिया की हाईएस्ट लेजिस्लेटिव बॉडी में इंडियन मेंबर्स को शामिल किया गया। हालाँकि यह इंक्लूजन सिंबॉलिक थी और इंडियन रिप्रेजेंटेटिव्स का रोल केवल सजेस्टिव और कंसल्टेटिव था। उनका कोई सिग्निफिकेंट से नहीं था और उनके सुझाव ब्रिटिश ऑफिशियल्स की प्राथमिकताओं के अनुसार ही कंसिडर किए जाते थे। यह ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन का एक कैलकुलेटेड स्टेप था, जिससे वो इंडियन एलीट के कुछ हिस्से को शासन प्रक्रिया का हिस्सा बनाकर उनकी लॉयल्टी हासिल कर सके। हालाँकि यह रिप्रेजेंटेशन लिमिटेड थी, इसने भविष्य में होने वाली पॉलिटिकल डिमांड्स और रिप्रेजेंटेटिव गवर्नेंस की दिशा में पहला कदम रखा। इस एक्ट का एक और महत्वपूर्ण पहलू पोर्टफोलियो सिस्टम की शुरुआत थी। गवर्नर जनरल को यह अधिकार दिया गया कि वो अपनी काउंसिल के सदस्यों को स्पेसिफिक डिपार्टमेंट्स जैसे फाइनेंस, लॉ और होम अफेयर्स का प्रभार दे सके। यह डिपार्टमेंटलाइजेशन ब्रिटिश गवर्नेंस में एक स्ट्रक्चर्ड अप्रोच लाने की दिशा में पहला कदम था, जिससे एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस को बेटर ऑर्गेनाइज्ड किया जा सका। यह पोर्टफोलियो सिस्टम, जिसे बाद में और विस्तार मिला, भारतीय प्रशासन में मॉडर्न कैबिनेट सिस्टम की नींव रखने में भी सहायक रहा। इंडियन काउंसिल्स एक्ट 1861 ने प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव पावर को भी पुनर्स्थापित किया, जिसे पहले चार्टर एक्ट 1833 के माध्यम से सेंट्रलाइज्ड किया गया था। अब प्रोविंशियल काउंसिल्स को लोकल लॉज बनाने की लिमिटेड अथॉरिटी दी गई। हालाँकि यह पावर्स काफी रिस्ट्रिक्टेड थी और ब्रिटिश कंट्रोल को प्राथमिकता दी गई। इससे लोकल गवर्नेंस में कुछ डिग्री ऑफ ऑटोनॉमी आई, लेकिन रियल पावर ब्रिटिश हैंड्स में ही रही। यह डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच एक केयरफुली कंट्रोल्ड प्रोसेस था, जो ब्रिटिश रूल को मजबूत करने के साथ ही लोकल ग्रीवेंसेस को शांत करने का प्रयास भी करता था। इस एक्ट के तहत वाइसरॉय को ऑर्डिनेंस जारी करने की पावर भी दी गई, जो इमरजेंसी सिचुएशंस में काउंसिल की अप्रूवल के बिना लागू हो सकते थे। यह ordinance making power British governance को फ्लेक्सिबिलिटी देती थी ताकि वो किसी भी इमर्जिंग थ्रेट का तुरंत मुकाबला कर सकें। यह ब्रिटिश इंडिया में सेंट्रलाइज्ड पावर स्ट्रक्चर्स का एक महत्वपूर्ण उदाहरण है और इसका उपयोग अक्सर उन स्थितियों में किया जाता था जब इमीडिएट एक्शन की आवश्यकता होती थी। इंडियन काउंसिल्स एक्ट 1861 ने ब्रिटिश इंडिया की लेजिस्लेटिव प्रोसेस को फॉर्मलाइज किया और इंडियन रिप्रेजेंटेशन की दिशा में पहला कदम उठाया, लेकिन यह रिप्रेजेंटेशन मुख्यतः सिंबॉलिक थी।
ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन के लिए यह एक टैक्टिकल मूव था, जिसके माध्यम से वो डिसकॉन्टेंट को कम करने और इंडियन वॉइसेस को कंट्रोल में रखने की कोशिश कर रहे थे। हालाँकि इस एक्ट ने लिमिटेड रिफॉर्म्स की शुरुआत की, लेकिन इसका उद्देश्य प्राइमरीली ब्रिटिश इंटरेस्ट को सुरक्षित रखना ही था। यह कदम आगे चलकर इंडियन पॉलिटिकल अवेकनिंग और future demands for greater representation की नींव बन गया। इस एक्ट ने एक कंट्रोल्ड डिसेंट्रलाइजेशन का फ्रेमवर्क भी तैयार किया, जिसने आगे चलकर इंडियन काउंसिल्स एक्ट अठारह और 1909 के रिफॉर्म्स की दिशा में रास्ता साफ किया। इस एक्ट के आलोचकों का यह भी मानना था कि वास्तविक लेजिस्लेटिव पावर ब्रिटिश ऑफिशियल्स के हाथ में ही रही और इंडियन मेंबर्स को सिर्फ एक सिंबॉलिक प्रेजेंस दी गई। बावजूद इसके, इस सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन ने आने वाले समय में भारतीय राजनीतिक चेतना को बढ़ावा दिया और एक ग्रेजुअल कॉन्स्टिट्यूशनल एवोल्यूशन की शुरुआत की, जिसका असर 20वीं सदी के रिफॉर्म्स पर भी पड़ा।
अठारह का इंडियन काउंसिल्स एक्ट भारतीय शासन में एक महत्वपूर्ण मोड़ था, जिसने ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन में लिमिटेड रिफॉर्म्स और इंडियन रिप्रेजेंटेशन का मार्ग प्रशस्त किया। यह एक्ट 1861 के इंडियन काउंसिल्स एक्ट की सीमाओं और असंतोष को दूर करने का प्रयास था। जैसे जैसे 1880 के दशक में नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स बढ़ रहे थे और इंडियन नेशनल कांग्रेस जैसी संस्थाएँ पॉलिटिकल डिमांड्स उठा रही थीं, ब्रिटिश सरकार को कुछ कंसेशंस देने की जरूरत महसूस हुई। इस पृष्ठभूमि में अठारह का इंडियन काउंसिल्स एक्ट सामने आया। इंडियन नेशनल कांग्रेस आईएनसी की परसिस्टेंट डिमांड्स और रिप्रेजेंटेशंस ने ब्रिटिश अथॉरिटीज पर दबाव डाला कि वे कुछ राजनीतिक बदलाव करें। आईएनसी द्वारा उठाई गई मांगों में काउंसिल्स में इलेक्टेड मेंबर्स की संख्या बढ़ाना, बजट डिस्कशंस में हिस्सा लेना और एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स शामिल थे। हालाँकि ब्रिटिश सरकार ने इन मांगों को सीमित रूप में स्वीकार किया। एक्ट के जरिए ब्रिटिश सरकार ने लेजिस्लेटिव काउंसिल्स का विस्तार किया और उनमें नॉन ऑफिशियल मेंबर्स की संख्या बढ़ाई। सबसे महत्वपूर्ण बदलाव यह था कि काउंसिल्स में इनडायरेक्ट इलेक्शन की शुरुआत की गई। हालाँकि इसे इलेक्शन कहने के बजाय नॉमिनेशन की प्रक्रिया के रूप में प्रस्तुत किया गया, लेकिन वास्तव में काउंसिल्स के कुछ मेंबर्स को चुनाव के माध्यम से चुना जाने लगा। ब्रिटिश अथॉरिटीज के लिए यह एक कॉशियस अप्रोच था, जिससे वो भारतीयों को लिमिटेड रिप्रेजेंटेशन देकर पॉलिटिकल अनरेस्ट को शांत करना चाहते थे, जबकि वास्तविक पावर अपने हाथ में ही बनाए रखना चाहते थे। यह कदम इलेक्टोरल पॉलिटिक्स की दिशा में पहला लेकिन महत्वपूर्ण कदम था। इस एक्ट ने भारतीय शासन में चुनावी राजनीति की शुरुआत की, हालाँकि यह केवल अप्रत्यक्ष रूप में थी। चुनावी प्रक्रिया के रूप में local bodies, district boards, municipalities, universities और चेंबर्स ऑफ कॉमर्स से काउंसिल मेंबर्स के लिए नॉमिनेशंस लिए गए।
इसने भविष्य के लिए डायरेक्ट इलेक्शंस की मांग का रास्ता साफ किया। एक्ट ने लेजिस्लेटिव काउंसिल्स के लिए बजट डिस्कशन और क्वेश्चंस पूछने का प्रावधान भी किया। यह पहली बार था जब काउंसिल्स में फाइनेंशियल मैटर्स पर क्रिटिकल डिस्कशन को अनुमति दी गई, हालाँकि वोटिंग राइट्स नहीं दिए गए। इंडियन रिप्रेजेंटेटिव्स इस बदलाव से कुछ हद तक संतुष्ट हुए, लेकिन यह भी साफ था कि यह सिर्फ सुपरफिशियल कंसेशन थी। काउंसिल्स का रोल कंसल्टेटिव था और final decision making powers British officials के पास ही बनी रही। यह लिमिटेड रिफॉर्म्स ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन की इंक्रीमेंटल स्ट्रेटजी का हिस्सा थे, जिससे धीरे धीरे इंडियन डिमांड्स को एड्रेस किया जा सके। एक्ट में एक और महत्वपूर्ण प्रावधान था कि नॉमिनेटेड मेंबर्स में केवल उन्हीं व्यक्तियों को शामिल किया जाए जो ब्रिटिश सरकार के प्रति लॉयल हों और रेडिकल या एंटी ब्रिटिश सेंटिमेंट्स को बढ़ावा न दें। ब्रिटिश अथॉरिटीज ने यह सुनिश्चित किया कि काउंसिल्स में कोई भी ऐसा व्यक्ति शामिल न हो जो सरकार के खिलाफ हो। लॉर्ड लांसडाउन और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के बीच चली लंबी चर्चाओं के बाद यह तय किया गया कि काउंसिल्स का स्ट्रक्चर ऐसा हो जिससे इंडियन डिमांड्स को कुछ हद तक एड्रेस किया जा सके, लेकिन गवर्नेंस पर ब्रिटिश कंट्रोल को कमजोर न किया जाए। इनडायरेक्ट इलेक्शन के माध्यम से सिलेक्टेड मेंबर्स को काउंसिल्स में शामिल किया गया जो नॉमिनेटेड थे, लेकिन चुनने की प्रक्रिया में इंडियन इंटरेस्ट्स को कुछ जगह दी गई। ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने केयरफुली यह सुनिश्चित किया कि काउंसिल्स में वही लोग आएँ जो सरकार के प्रति लॉयल हों और किसी तरह की रेडिकल या एंटी ब्रिटिश सेंटिमेंट्स को बढ़ावा न दें। इंडियन काउंसिल्स एक्ट अट्ठारह का एक और महत्वपूर्ण पहलू लोकल बॉडीज, म्यूनिसिपैलिटीज और डिस्ट्रिक्ट बोर्ड्स की भूमिका थी। इन लोकल बॉडीज को काउंसिल मेंबर्स के लिए कैंडिडेट्स रिकमेंड करने की अनुमति दी गई, जिससे रिप्रेजेंटेशन की दिशा में एक डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच की शुरुआत हुई। हालाँकि फाइनल सिलेक्शन ब्रिटिश अथॉरिटीज के पास था, यह लोकल सेल्फ गवर्नेंस की बढ़ती भूमिका का संकेत था। यह डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच सिंबॉलिक थी, लेकिन इसने आगे चलकर फ्यूचर डिमांड्स के लिए जमीन तैयार की। इस लिमिटेड पार्टिसिपेशन ने भविष्य में और व्यापक रिफॉर्म्स की मांग को बल दिया। इस एक्ट के तहत काउंसिल्स में पब्लिक क्रिटिसिज्म की अनुमति दी गई, जिससे भारतीय सदस्य पहली बार ब्रिटिश पॉलिसीज की आलोचना कर सकते थे। हालाँकि उनके पास वोटिंग राइट्स नहीं थे, यह बदलाव उन्हें सार्वजनिक रूप से अपनी असहमति व्यक्त करने का मौका देता था, जो आगे चलकर भारतीय राजनीतिक चेतना को जागरूक करने में सहायक बना। यह एक्ट इंडियन पॉलिटिकल एस्पिरेशंस को पूरी तरह से संतुष्ट करने में विफल रहा, लेकिन इसने भारतीय राजनीतिक जागरूकता को एक नई दिशा दी। पहली बार काउंसिल्स में इलेक्शंस जैसा कोई तत्व आया जिसने भारतीयों में पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन की भावना को बढ़ावा दिया। इस सिंबॉलिक स्टेप ने आगे चलकर अधिक व्यापक रिफॉर्म्स की मांग को बल दिया। एक्ट के तहत किए गए लिमिटेड रिफॉर्म्स ने इंडियन पॉलिटिकल लैंडस्केप में एक नई चेतना जागृत की और रिप्रेजेंटेटिव गवर्नेंस की दिशा में इंक्रीमेंटल चेंज की शुरुआत की।
इंडियन काउंसिल्स एक्ट अठारह के तहत काउंसिल्स के रोल को प्रोविंशियल लेवल्स पर भी लागू किया गया, लेकिन यह डिसेंट्रलाइजेशन सीमित पावर्स के तहत रही। ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने अपने नियंत्रण को बनाए रखते हुए लिमिटेड ऑटोनॉमी दी, जो ग्रास रूट्स स्तर पर लोकल ग्रीवेंसेस को शांत करने का प्रयास था। इंडियन काउंसिल्स एक्ट अठारह ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन के लिए एक बैलेंसिंग एक्ट था, एक ऐसा प्रयास जिसमें लिमिटेड कंसेशंस के माध्यम से बढ़ते असंतोष को शांत किया जा सके, जबकि रियल पावर ब्रिटिश हैंड्स में ही बनी रहे। यह एक्ट सिंबॉलिक था, लेकिन इसने फ्यूचर पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स की नींव रखी, जो आगे चलकर 1909 के मॉर्ली मिंटो रिफॉर्म्स और सबसिक्वेंट पॉलिटिकल चेंजेस का आधार बने। यह एक्ट ब्रिटिश अपीजमेंट स्ट्रेटेजी का हिस्सा था, जिसने धीरे धीरे भारतीयों को गवर्नेंस में शामिल किया, लेकिन वास्तविक सत्ता अपने हाथ में बनाए रखी। इस एक्ट के आलोचकों का यह भी मानना था कि वास्तविक लेजिस्लेटिव पावर ब्रिटिश ऑफिशियल्स के हाथ में ही रही और इंडियन मेंबर्स को सिर्फ एक सिंबॉलिक प्रेजेंस दी गई। बावजूद इसके, इस सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन ने आने वाले समय में भारतीय राजनीतिक चेतना को बढ़ावा दिया और एक ग्रेजुअल कॉन्स्टिट्यूशनल एवोल्यूशन की शुरुआत की, जिसका असर 20वीं सदी के रिफॉर्म्स पर भी पड़ा। 1909 का इंडियन काउंसिल्स एक्ट, जिसे मॉर्ली मिंटो रिफॉर्म्स के नाम से भी जाना जाता है, ब्रिटिश इंडिया की राजनीति में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर था। यह एक्ट ब्रिटिश सरकार की उस रणनीति का हिस्सा था जिसके तहत भारतीयों को लिमिटेड राजनीतिक अधिकार दिए गए, लेकिन साथ ही उनकी मांगों को भी सीमित किया गया। Secretary of State for India Lord Morley और वाइसरॉय लॉर्ड मिंटो ने इस एक्ट को तैयार किया, जिसमें काउंसिल्स में भारतीयों की भागीदारी बढ़ाने के साथ साथ कम्युनल रिप्रेजेंटेशन की शुरुआत की गई, जिसने भारतीय राजनीति पर दूरगामी प्रभाव डाला। अठारह के इंडियन काउंसिल्स एक्ट के बाद भारतीय राजनीति में नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स और तेजी से बढ़ रहे थे। इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग जैसी संस्थाएँ अब ब्रिटिश शासन में अधिक राजनीतिक प्रतिनिधित्व और स्वशासन की मांग करने लगी थीं। कांग्रेस के नेताओं जैसे गोपाल कृष्ण गोखले और दादा भाई नौरोजी ने काउंसिल्स में इलेक्टेड मेंबर्स की संख्या बढ़ाने और बजट डिस्कशंस में हिस्सा लेने की मांग की थी। 1907 में सूरत स्प्लिट के बाद कांग्रेस के मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट्स के बीच मतभेद खुलकर सामने आ गए। इसी बीच लॉर्ड मिंटो और लॉर्ड मॉर्ली के बीच तीखी चर्चाएँ इस बात पर हुईं कि भारतीयों को कितना प्रतिनिधित्व दिया जाना चाहिए। मॉर्ली का मानना था कि अगर ब्रिटिश शासन को स्थायित्व चाहिए तो काउंसिल्स में भारतीयों को अधिक शामिल करना जरूरी है। लेकिन मिंटो के लिए सबसे बड़ी चुनौती कम्युनल टेंशन्स को शांत करना था, जिसके चलते उसने सेपरेट इलेक्टोरेट्स का प्रस्ताव रखा। यह कदम उस समय भी काफी विवादास्पद था, क्योंकि कई नेताओं ने इसे हिंदू मुस्लिम एकता को तोड़ने के उद्देश्य से देखा।
इस एक्ट का सबसे महत्वपूर्ण और विवादास्पद प्रावधान सेपरेट इलेक्टोरेट्स का प्रावधान था। मुसलमानों को एक अलग इलेक्टोरेट के तहत अपने प्रतिनिधि चुनने का अधिकार दिया गया। यह ब्रिटिश की डिवाइड एंड रूल नीति का हिस्सा था, जिसके ज़रिए वे भारतीय समाज में कम्युनल लाइंस को इंस्टीट्यूशनलाइज करना चाहते थे। इस फैसले ने मुस्लिम लीग को मजबूती दी और हिंदू मुस्लिम विभाजन को गहरा कर दिया। अलीगढ़ आंदोलन के नेताओं ने इस कदम का स्वागत किया, जबकि कांग्रेस के कई नेता इस पर असहमति जताते रहे। एक्ट में सेपरेट इलेक्टोरेट्स का प्रावधान इंडियन पॉलिटिक्स में कम्युनल रिप्रेजेंटेशन को औपचारिक रूप देने का पहला कदम था। ये इलेक्टोरेट्स न केवल कम्युनल टेंशन्स को बढ़ाने के लिए जिम्मेदार थे, बल्कि उन्होंने भारतीय राजनीति में विभाजन की जड़ें मज़बूत की। आईएनसी के भीतर और बाहर के कई नेताओं ने इस कदम की आलोचना की, इसे डिवाइड एंड रूल नीति का सबसे स्पष्ट उदाहरण बताया। साथ ही इस एक्ट के तहत काउंसिल्स में इलेक्टेड मेंबर्स की संख्या बढ़ाई गई। सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में इंडियन मेंबर्स का प्रतिनिधित्व बढ़ा, लेकिन क्रिटिकल मैटर्स पर ब्रिटिश कंट्रोल बना रहा। इंडियन मेंबर्स को बजट डिस्कशंस और लेजिस्लेटिव मैटर्स पर लिमिटेड से दिया गया। इसके अलावा उन्हें क्वेश्चंस पूछने और रेजोल्यूशंस प्रस्तुत करने का अधिकार भी मिला। हालाँकि यह अधिकार सिंबॉलिक था, क्योंकि फाइनल अथॉरिटी ब्रिटिश ऑफिशियल्स के पास ही रही। ब्रिटिश स्ट्रेटेजी का एक और पहलू यह था कि काउंसिल्स में उन्हीं व्यक्तियों को चुना जाए जो सरकार के प्रति लॉयल हों और किसी भी तरह के रेडिकल या एंटी ब्रिटिश सेंटिमेंट्स को बढ़ावा न दें। कांग्रेस के मॉडरेट्स ने इस एक्ट का समर्थन किया, लेकिन एक्सट्रीमिस्ट्स ने इसे सुपरफिशियल कंसेशन करार दिया। बाल गंगाधर तिलक जैसे नेताओं ने कहा कि यह एक्ट भारतीयों को टुकड़ों में अधिकार दे रहा है, जबकि असल में सत्ता ब्रिटिश ही अपने पास रखे हुए हैं। दूसरी ओर गोपाल कृष्ण गोखले और दादा भाई नौरोजी ने इसे एक छोटे लेकिन महत्वपूर्ण कदम के रूप में देखा, जो भविष्य में बड़े सुधारों की नींव रख सकता है। गोखले ने काउंसिल्स में अपने तर्कों और बजट पर विस्तृत चर्चाओं के ज़रिए ब्रिटिश अधिकारियों को चुनौती दी, जिससे कई महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा का मार्ग प्रशस्त हुआ। गोपाल कृष्ण गोखले जैसे मॉडरेट्स के प्रयासों के बावजूद तिलक और विपिन चंद्रपाल जैसे रेडिकल्स का मानना था कि यह एक्ट केवल एक और दिखावा है। इस सब के बीच लॉर्ड मॉर्ली का दावा था कि यह एक्ट इंडिया को पश्चिमी सिद्धांतों की ओर ले जाने का पहला कदम है, लेकिन उसने यह भी स्पष्ट किया कि सेल्फ गवर्नेंस देना अभी ब्रिटिश हितों के खिलाफ है। वहीं लॉर्ड मिंटो ने ज़ोर दिया कि सेपरेट इलेक्टोरेट्स भारतीय समाज की वास्तविकता है और उन्हें नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। यही वो बिंदु था जहाँ ब्रिटिश स्ट्रेटेजी कम्युनलिज्म को बढ़ावा देने के लिए मोड़ ली गई, जिसका असर भारतीय राजनीति में दशकों तक रहा। इंडियन काउंसिल्स एक्ट 1909 का सबसे बड़ा असर कम्युनल रिप्रेजेंटेशन के इंस्टीट्यूशनलाइजेशन के रूप में देखा जा सकता है। सेपरेट इलेक्टोरेट्स ने कम्युनल टेंशन्स को बढ़ाया और भारतीय राजनीति में कम्युनलिज्म को स्थायी रूप से जगह दी। आगे चलकर इसी नीति ने इंडियन पॉलिटिक्स में विभाजन और असंतोष को बढ़ाया।
दूसरी ओर इस एक्ट ने पहली बार काउंसिल्स में इलेक्टेड इंडियन मेंबर्स की नियुक्ति की, जिनमें गोपाल कृष्ण गोखले और सैयद हुसैन बिलग्रामी जैसे नेता शामिल थे। हालाँकि ये चुनाव अप्रत्यक्ष थे, लेकिन उन्होंने भारतीय समाज को इलेक्टोरल पॉलिटिक्स की ओर बढ़ने का पहला संकेत दिया। हालाँकि एक्ट को क्रिटिसाइज करते हुए कई नेताओं ने कहा कि यह इंडियन एस्पिरेशंस को पूरी तरह से एड्रेस नहीं कर सका। आईएनसी के रेडिकल फैक्शन ने इस एक्ट को ब्रिटिश का एक और चाल बताया, जो सिर्फ दिखावे के लिए सुधार कर रहे थे, जबकि असली सत्ता ब्रिटिश ऑफिशियल्स के पास ही रही। इस एक्ट ने आने वाले समय के राजनीतिक परिदृश्य को कम्युनल लाइंस पर विभाजित कर दिया, जिससे कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच भविष्य की राजनीति में गहरे मतभेद पैदा हुए। इंडियन काउंसिल्स एक्ट 1909 भारतीय राजनीति में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर था। इसने न केवल इलेक्टोरल प्रिंसिपल्स को फॉर्मलाइज किया, बल्कि कम्युनल पॉलिटिक्स की भी नींव रखी, जिसका असर भविष्य में हुए रिफॉर्म्स और भारत के स्वतंत्रता संग्राम पर पड़ा। यह एक्ट आगे चलकर 1919 के मॉन्टेग्यू चेल्म्सफोर्ड रिफॉर्म्स और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 की दिशा में पहला कदम साबित हुआ। ब्रिटिश की ग्रेजुअलिस्ट स्ट्रेटेजी को समझना भी महत्वपूर्ण है, जिसके तहत ये इंक्रीमेंटल रिफॉर्म्स पेश किए जाते रहे ताकि इंडियन डिमांड्स को नियंत्रित किया जा सके। 1919 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, जिसे मॉन्टेग्यू चेल्म्सफोर्ड रिफॉर्म्स के नाम से भी जाना जाता है, ब्रिटिश इंडिया में शासन के लिए एक महत्वपूर्ण संवैधानिक सुधार था। यह एक्ट ब्रिटिश सरकार द्वारा सेल्फ गवर्नेंस की दिशा में भारतीयों को एक सीमित लेकिन महत्वपूर्ण कदम देने का प्रतीक था। इन सुधारों के पीछे मुख्य भूमिका Edwin Montagu, secretary of state for India और वाइसरॉय लॉर्ड चेल्म्सफोर्ड की थी। ब्रिटिश सरकार ने इन सुधारों को भारत में बढ़ते असंतोष और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दबाव को देखते हुए लागू किया। खासकर 1917 की अगस्त डिक्लेरेशन में मॉन्टेग्यू ने यह घोषणा की थी कि ब्रिटिश सरकार का उद्देश्य भारत में क्रमिक रूप से जिम्मेदार सरकार की स्थापना है। इस एक्ट के तहत सबसे प्रमुख परिवर्तन प्रांतीय स्तर पर डायर्ची की व्यवस्था थी। इसमें शासन को दो हिस्सों में बांटा गया, रिजर्व्ड सब्जेक्ट्स और ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट्स। रिजर्व्ड सब्जेक्ट्स, जिनमें law and order, finance, revenue और इरिगेशन जैसे महत्वपूर्ण विभाग आते थे, ब्रिटिश गवर्नर्स और उनके एग्जीक्यूटिव काउंसिल के नियंत्रण में रहे। वहीं ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट्स जैसे health, education, agriculture, local self government और पब्लिक वर्क्स को भारतीय मंत्रियों को सौंपा गया। हालाँकि भारतीय मंत्रियों को कुछ अधिकार दिए गए, लेकिन उनके ऊपर गवर्नर का वीटो पावर और इंटरवेंशन का अधिकार बना रहा, जिससे वास्तविक सत्ता ब्रिटिश अधिकारियों के पास ही रही। यह सत्ता विभाजन केवल प्रांतीय स्तर तक ही सीमित था। केंद्रीय स्तर पर ऐसे किसी विभाजन का प्रावधान नहीं था।
केंद्रीय स्तर पर इस एक्ट के तहत बाइकेमरल लेजिस्लेचर की शुरुआत की गई। इसके तहत council of state that is upper house और legislative assembly that is lower house की स्थापना की गई। काउंसिल ऑफ स्टेट में अधिकांश सदस्य नॉमिनेटेड थे और ब्रिटिश कंट्रोल के अधीन थे। लेजिस्लेटिव असेंबली में इलेक्टेड इंडियन मेंबर्स की संख्या बढ़ाई गई, लेकिन क्रिटिकल मैटर्स जैसे बजट, डिफेंस और लॉ मेकिंग में ब्रिटिश कंट्रोल बरकरार रहा। काउंसिल ऑफ स्टेट में कुल 60 सदस्य थे, जिनमें से 33 सदस्य नॉमिनेटेड थे और 27 सदस्य इलेक्टेड। इसके सदस्य मोस्टली यूरोपियंस थे। दूसरी ओर लेजिस्लेटिव असेंबली में कुल 144 सदस्य थे, जिनमें से 41 नॉमिनेटेड और 103 इलेक्टेड थे। हालाँकि इंडियन रिप्रेजेंटेशन बढ़ा, लेकिन बजट और लेजिस्लेशन के मामलों में अंतिम निर्णय ब्रिटिश अथॉरिटीज के पास ही रहा। प्रांतीय विधान परिषदों में भी इंडियन रिप्रेजेंटेशन को बढ़ाया गया, लेकिन यहाँ पर भी रिजर्व्ड और ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट्स के तहत विभाजन किया गया। इंडियन मिनिस्टर्स को केवल ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट्स पर ही अधिकार मिला, जिनमें गवर्नर्स की डिस्क्रिशनरी पावर्स का हस्तक्षेप किसी भी समय हो सकता था। फ्रेंचाइज भी सीमित थी, जो संपत्ति, शिक्षा और कर योग्य क्षमता के आधार पर ही दी गई थी, जिससे अधिकांश भारतीय इलेक्टोरेट से बाहर रह गए। इस सीमित प्रतिनिधित्व ने इंडियन एस्पिरेशंस को पूरी तरह से संतुष्ट नहीं किया, लेकिन यह राजनीतिक जागरूकता को बढ़ावा देने की दिशा में एक कदम था। इसके साथ ही सेपरेट इलेक्टोरेट्स का प्रावधान, जो 1909 के इंडियन काउंसिल्स एक्ट के तहत शुरू किया गया था, अब और विस्तारित हो गया। इसके तहत न केवल मुसलमानों के लिए अलग इलेक्टोरेट्स थे, बल्कि सिख, यूरोपियन, एंग्लो इंडियंस, भारतीय ईसाइयों और व्यापारिक वर्गों को भी अलग से इलेक्टोरेट प्रदान किए गए। यह कम्युनल डिवाइड को गहरा करने की ब्रिटिश स्ट्रेटजी थी, जिससे भारतीय समाज में एकता कमजोर हो और ब्रिटिश अपनी पकड़ बनाए रख सके। हालाँकि इंडियन रिप्रेजेंटेटिव्स को बजट पर चर्चा और सवाल पूछने का अधिकार दिया गया, लेकिन वोटिंग राइट्स बेहद सीमित थे। बजट पर सिर्फ एक हिस्से that is non voted items पर ही चर्चा की जा सकती थी, जबकि क्रिटिकल आइटम्स ब्रिटिश ऑफिशियल्स के एक्सक्लूसिव कंट्रोल में रहे। लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में रेजोल्यूशंस पेश किए जा सकते थे, लेकिन फाइनल अप्रूवल ब्रिटिश एग्जीक्यूटिव के पास ही रहता था। इस व्यवस्था ने इंडियन मिनिस्टर्स के अधिकारों को केवल नाम मात्र का बना दिया। इसके अलावा गवर्नर और वाइसरॉय को इमेंस पावर्स दी गईं। गवर्नर का वीटो पावर और डिस्क्रिशनरी पावर्स किसी भी निर्णय को नलिफाई कर सकते थे। वाइसरॉय के पास भी ओवरराइडिंग अथॉरिटी थी, जिससे इंडियन मिनिस्टर्स के निर्णयों को आसानी से रद्द किया जा सकता था। इसने स्पष्ट कर दिया कि ब्रिटिश कंट्रोल के नीचे इंडियन मिनिस्टर्स की भूमिका केवल सिंबॉलिक थी, जबकि असली शक्ति ब्रिटिश के हाथों में ही रही।
मॉन्टैग्यू और चेल्म्सफोर्ड के बीच गहन चर्चाओं के बाद यह तय किया गया कि सुधारों को इस प्रकार लागू किया जाए कि इंडियन डिमांड्स को कुछ हद तक एड्रेस किया जा सके, लेकिन ब्रिटिश कंट्रोल को कमजोर न किया जाए। इस कारण डीआरची की व्यवस्था लागू की गई, जिसमें क्रिटिकल सब्जेक्ट्स ब्रिटिश कंट्रोल में बने रहे। मॉन्टेगू जहां सुधारों के पक्ष में था, वहीं चेल्म्सफोर्ड ने अधिक कठोर दृष्टिकोण अपनाते हुए ब्रिटिश इंटरेस्ट्स को सुरक्षित रखने पर जोर दिया। इंडियन लीडर्स जैसे मोतीलाल नेहरू, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, बाल गंगाधर तिलक इस एक्ट की कड़ी आलोचना की। उनका मानना था कि यह सुधार भारतीयों को केवल दिखावे के लिए सेल्फ गवर्नेंस का इल्यूजन दे रहे हैं, जबकि असली सत्ता ब्रिटिश के हाथों में ही है। गांधी ने इसे ब्रिटिश सरकार की चाल करार दिया और सेल्फ गवर्नेंस की मांग को लेकर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की शुरुआत की। इस एक्ट का सबसे महत्वपूर्ण परिणाम यह था कि भारतीय मंत्रियों को सत्ता संचालन का अनुभव मिला, जिसने आगे चलकर सेल्फ गवर्नेंस की मांग को मजबूत किया। इसके साथ ही कम्युनल रिप्रेजेंटेशन के विस्तार ने हिंदू मुस्लिम डिवाइड को गहरा कर दिया, जिसका असर आने वाले दशकों में देखा गया। इस एक्ट के तहत पहली बार भारतीयों को व्यापक रूप से राजनीतिक प्रक्रिया में भाग लेने का मौका मिला, लेकिन ब्रिटिश कंट्रोल की सीमाओं के भीतर ही। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 ने ब्रिटिश इंडियन पॉलिटिक्स में एक नई दिशा तय की। यह एक्ट आगे चलकर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 और अंततः भारत की स्वतंत्रता के लिए उठाए गए कदमों की नींव बना। हालांकि इसे सेल्फ गवर्नेंस की ओर बढ़ते कदम के रूप में देखा गया, लेकिन इंडियन लीडर्स ने इसे एक अधूरा प्रयास बताया। इस एक्ट के परिणाम स्वरूप भारतीय जनता में यह धारणा मजबूत हुई कि ब्रिटिश सरकार केवल इंक्रीमेंटल रिफॉर्म्स के माध्यम से समय बर्बाद कर रही है।
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 ब्रिटिश इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री का एक ऐसा कानून था जिसने आने वाले समय के राजनीतिक परिदृश्य को पूरी तरह से बदल दिया। यह एक्ट ब्रिटिश गवर्नमेंट की उस ग्रेजुअलिस्ट स्ट्रेटजी का हिस्सा था जिसके तहत इंडियन एस्पिरेशंस को मैनेज किया जा सके और साथ ही ब्रिटिश कंट्रोल को भी बनाए रखा जाए। इस एक्ट ने इंडियन पॉलिटिक्स में फेडरल स्ट्रक्चर की नींव रखी, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी बढ़ाई और कम्युनल रिप्रेजेंटेशन को इंस्टीट्यूशनलाइज किया। Secretary of State for India Sir Samuel Hoare और वाइसरॉय लॉर्ड लिनलिथगो ने मिलकर इस एक्ट को तैयार किया, जिसमें ब्रिटिश इंटरेस्ट्स और इंडियन डिमांड्स के बीच एक डेलिकेट बैलेंस बनाने की कोशिश की गई। इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग जैसी ऑर्गेनाइजेशंस उस समय फुल सेल्फ गवर्नेंस की मांग कर रही थीं। साइमन कमीशन और उसके बाद हुए राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस में इंडियन लीडर्स ने अपनी डिमांड्स को पूरी ताकत के साथ रखा। ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए सबसे बड़ी चुनौती कम्युनल टेंशन्स को मैनेज करना था, इसलिए उन्होंने एक कॉम्प्लेक्स फेडरल स्ट्रक्चर और सेपरेट इलेक्टोरेट्स का प्रस्ताव रखा।
इस एक्ट की सबसे बड़ी खासियत इसका फेडरल स्ट्रक्चर था, जिसके तहत पहली बार ब्रिटिश इंडिया और प्रिंसली स्टेट्स को एक फेडरेशन में शामिल करने का प्रस्ताव रखा गया। फेडरेशन में British Indian provinces, chief commissioners provinces और प्रिंसली स्टेट्स को शामिल करने की योजना बनाई गई थी। हालाँकि प्रिंसली स्टेट्स की पार्टिसिपेशन वॉलंटरी थी और उनकी रिलक्टेंस के कारण यह फेडरेशन कभी फंक्शनल नहीं हो पाया। यह एक मेजर रीजन था कि प्रपोज्ड फेडरेशन अपने थियोरेटिकल स्टेज से आगे नहीं बढ़ पाया। सब्जेक्ट्स को फेडरल लिस्ट, प्रोविंशियल लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट में डिवाइड किया गया। फेडरल लिस्ट में डिफेंस, फॉरेन अफेयर्स और कम्युनिकेशंस जैसे क्रिटिकल सब्जेक्ट्स शामिल थे जो ब्रिटिश गवर्नमेंट के कंट्रोल में थे। प्रोविंशियल लिस्ट में सब्जेक्ट्स जैसे एग्रीकल्चर, हेल्थ और एजुकेशन शामिल थे, जिन पर प्रोविंसेस को ऑटोनॉमी दी गई थी। कॉन्करेंट लिस्ट में वो सब्जेक्ट्स थे जिन पर बोथ सेंटर और प्रोविंसेस का कंट्रोल था, लेकिन अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट हुआ तो सेंट्रल गवर्नमेंट का डिसीजन फाइनल होता। रेजिडुअरी पावर्स गवर्नर जनरल के पास रखी गई, जिससे ब्रिटिश कंट्रोल को मेंटेन रखा जा सके। प्रिंसली स्टेट्स की रिलक्टेंस के कारण प्रपोज्ड फेडरेशन कभी फंक्शनल नहीं हो पाया। प्रिंसली स्टेट्स अपने ऑटोनॉमी को बनाए रखना चाहती थी और उन्हें फियर था कि फेडरेशन में शामिल होने से उनका स्वतंत्र अस्तित्व खतरे में पड़ सकता है। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने उनके फियर्स को एड्रेस करने के लिए कई एफर्ट्स किए, लेकिन उन्हें फुल कोऑपरेशन नहीं मिल पाया। फेडरेशन का फेलियर ब्रिटिश स्ट्रेटेजी की एक बड़ी सेटबैक था, जिसने इंडियन लीडर्स को यह समझा दिया कि ब्रिटिश गवर्नमेंट उनके एस्पिरेशंस को फुलफिल करने में जेन्युइनली इंटरेस्टेड नहीं थी। प्रोविंशियल ऑटोनॉमी इस एक्ट का एक महत्वपूर्ण हिस्सा था, जिसमें प्रोविंसेस को सिग्निफिकेंट ऑटोनॉमी दी गई। डायआर्ची, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के तहत लागू की गई थी, उसे समाप्त कर दिया गया। प्रोविंशियल ऑटोनॉमी के तहत प्रोविंसेस को अपने सब्जेक्ट्स पर अधिक कंट्रोल मिला, लेकिन गवर्नर्स को स्पेशल पावर्स दिए गए ताकि वे लॉ एंड ऑर्डर और कम्युनल टेंशंस को मैनेज कर सकें। गवर्नर्स को स्पेशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी गई, जिनमें माइनॉरिटीज की प्रोटेक्शन, कम्युनल हार्मनी को बनाए रखना और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी सुनिश्चित करना शामिल था। गवर्नर्स की पावर्स इतनी एक्सटेंसिव थीं कि प्रोविंशियल ऑटोनॉमी सिंबॉलिक बनकर रह गई। ब्रिटिश कंट्रोल अभी भी पूरी तरह से इंटैक्ट था और इंडियन मेंबर्स की भूमिका सिर्फ डिलिबरेशन तक सीमित थी। लेकिन 1935 के एक्ट के तहत बाइकैमरलिज्म का वास्तविक महत्व फेडरल स्ट्रक्चर के साथ उभर कर आया। इस एक्ट के तहत सेंट्रल लेवल पर एक मजबूत बाइकैमरलिज्म लेजिस्लेचर की स्थापना की गई, जिसमें काउंसिल ऑफ स्टेट्स और फेडरल असेंबली शामिल थे। फेडरल असेंबली में रिप्रेजेंटेशन कम्युनल लाइंस पर बेस्ड था और प्रिंसली स्टेट्स के रिप्रेजेंटेटिव्स को नॉमिनेट किया गया। अब बाइकैमरलिज्म एडवाइजरी नहीं बल्कि पॉलिसी मेकिंग और गवर्नेंस का एक प्रभावी टूल बन गया, खासकर कम्युनल रिप्रेजेंटेशन को इंस्टीट्यूशनलाइज करने के संदर्भ में। लेकिन प्रपोज्ड फेडरेशन कभी अस्तित्व में नहीं आ पाया और काउंसिल ऑफ स्टेट्स का ट्रू पोटेंशियल कभी फुली रियलाइज नहीं हो सका।
फेडरेशन के अस्तित्व में न आने की वजह से बाईकैमरल लेजिस्लेचर का इंटेंडेड रोल भी सीमित रह गया और ब्रिटिश गवर्नमेंट का सेंट्रल कंट्रोल जारी रहा। सेपरेट इलेक्टोरेट्स का प्रोविजन इस एक्ट का सबसे कंट्रोवर्शियल और डिविसिव एस्पेक्ट था। कम्युनल रिप्रेजेंटेशन को इंस्टीट्यूशनलाइज करते हुए Muslims, Sikhs, Europeans, Anglo Indians और इंडियन क्रिश्चियंस के लिए अलग से इलेक्टोरेट्स बनाए गए। सेपरेट इलेक्टोरेट्स ने हिंदू मुस्लिम डिवाइड को और गहरा कर दिया, जिससे इंडियन पॉलिटिक्स में कम्युनलिज्म को बढ़ावा मिला। लेकिन डिप्रेस्ड क्लासेस के संदर्भ में इस एक्ट ने पूना पैक्ट के प्रोविजंस को अपनाया। कम्युनल अवार्ड 1932 के तहत इनिशियली डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट्स का प्रावधान था, जिसे डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने सपोर्ट किया था। लेकिन गांधी के विरोध और फास्ट अनटू डेथ के चलते पूना पैक्ट के जरिए सेपरेट इलेक्टोरेट्स को रिजेक्ट कर दिया गया। इसके बजाय जॉइंट इलेक्टोरेट्स के तहत डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए रिजर्व्ड सीट्स का प्रावधान किया गया। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 ने इसी मॉडल को फॉलो किया और डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए जॉइंट इलेक्टोरेट फ्रेमवर्क में रिजर्व्ड सीट्स प्रदान की। एक्ट ने पूना पैक्ट की भावना को बनाए रखा और इसने डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट्स को एक्सक्लूड कर दिया, जबकि अन्य कम्युनिटीज के लिए कम्युनल इलेक्टोरेट्स बनाए रखे। इस एक्ट के तहत दो महत्वपूर्ण इंस्टीट्यूशंस की स्थापना हुई, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और federal public service commission. RBI की स्थापना एक सेंट्रल बैंकिंग इंस्टीट्यूशन के रूप में की गई, जो मॉनेटरी कंट्रोल और करेंसी मैनेजमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल थी। आरबीआई का प्राइमरी फंक्शन मॉनेटरी स्टेबिलिटी को बनाए रखना और इंडियन इकोनॉमी की फाउंडेशन को स्टेबलाइज करना था। फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन को सिविल सर्विसेज के रिक्रूटमेंट और एग्जामिनेशन को ट्रांसपेरेंट और मेरिट बेस्ड बनाने के लिए स्थापित किया गया। यह commission later union public service commission upsc के रूप में इवॉल्व हुआ और आज भी इंडियन ब्यूरोक्रेसी का बैकबोन है। फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन का ऑब्जेक्टिव यह था कि गवर्नमेंट सर्विसेज में केपेबल और लॉयल इंडिविजुअल्स की रिक्रूटमेंट हो ताकि ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन एफिशिएंटली चल सके। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 ने इंडियन गवर्नेंस के स्ट्रक्चर को रीशेप किया, लेकिन इसकी कई प्रोविजंस को लेकर कड़ी आलोचना भी हुई। फेडरेशन के नाम पर ब्रिटिश कंट्रोल को सेंट्रलाइज किया गया, जिससे प्रोविंशियल ऑटोनॉमी सिंबॉलिक रह गई। सेपरेट इलेक्टोरेट्स ने कम्युनल पॉलिटिक्स को मजबूत किया, जिसने आगे चलकर पार्टीशन को एक रियलिटी बना दिया। इस एक्ट में फ्रेंचाइज को लिमिटेड रखा गया, जिससे केवल 10% पॉपुलेशन को वोटिंग राइट्स मिले। इसका मतलब था कि डेमोक्रेटिक रिप्रेजेंटेशन की सीमाएं स्पष्ट थीं और ब्रिटिश गवर्नमेंट का अल्टीमेट कंट्रोल बनाए रखा गया। इसके बावजूद यह एक्ट इंडियन गवर्नेंस स्ट्रक्चर के लिए एक फाउंडेशनल डॉक्यूमेंट बन गया, जिसका कई प्रोविजंस इंडिपेंडेंट इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में भी रिटेन किए गए।
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 एक ऐसा कॉम्प्लेक्स डॉक्यूमेंट था जिसने ब्रिटिश कंट्रोल और लिमिटेड इंडियन सेल्फ गवर्नेंस के बीच बैलेंस बनाने की कोशिश की। इस एक्ट की कई प्रोविजंस को बाद में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में भी रिटेन किया गया। हालाँकि कम्युनल रिप्रेजेंटेशन और सेंट्रलाइज्ड पावर जैसे एस्पेक्ट्स ने इंडियन पॉलिटिक्स में विभाजन को बढ़ावा दिया। यह एक्ट ब्रिटिश इंडिया के ग्रेजुअलिस्ट स्ट्रेटजी का सबसे महत्वपूर्ण कदम था, जिसने इंडियन डिमांड्स को मैनेज करने की कोशिश की, लेकिन आखिरकार इंडियन एस्पिरेशंस को पूरी तरह से सेटिस्फाई नहीं कर सका। ब्रिटिश गवर्नमेंट का यह प्रयास सेल्फ गवर्नेंस की दिशा में इंक्रीमेंटल रिफॉर्म्स के जरिए इंडियन लीडर्स को कुछ पॉलिटिकल राइट्स देने का था, लेकिन इसने इंडियन सोसाइटी में कम्युनलिज्म को इंस्टीट्यूशनलाइज कर दिया, जिसके प्रभाव से इंडियन सबकॉन्टिनेंट अभी तक उबर नहीं पाया है।
इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट उन्नीस भारतीय इतिहास में एक निर्णायक मोड़ था। यह वह कानून था जिसने ब्रिटिश रूल का अंत किया और भारत को स्वतंत्रता दिलाई। इस एक्ट के साथ ही ब्रिटिश इंडिया का विभाजन दो स्वतंत्र राष्ट्रों, भारत और पाकिस्तान में हो गया। यह एक्ट ब्रिटिश पार्लियामेंट द्वारा पारित किया गया और 18 जुलाई उन्नीस को इसे क्राउन की सहमति प्राप्त हुई। इसके बाद 15 अगस्त उन्नीस को भारत और पाकिस्तान के रूप में दो नए स्वतंत्र राष्ट्र अस्तित्व में आए। इस एक्ट की पृष्ठभूमि में सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद की घटनाएँ और इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट के तेज होते स्ट्रगल शामिल थे। 1940 के दशक की शुरुआत से ही भारत में इंडिपेंडेंस की मांग और ब्रिटिश शासन के खिलाफ जन आंदोलन पीक पर थे। 1942 में क्विट इंडिया मूवमेंट ने ब्रिटिश गवर्नमेंट को हिलाकर रख दिया। हालाँकि वॉर की सिचुएशन के कारण ब्रिटिश गवर्नमेंट इमीडिएट इंडिपेंडेंस देने की स्थिति में नहीं थी, लेकिन वॉर के बाद सर्कमस्टेंसेस तेजी से बदलने लगे। 1946 में कैबिनेट मिशन को भारत भेजा गया ताकि पावर ट्रांसफर की प्रोसेस को तय किया जा सके। हालाँकि इस मिशन ने एक संभावित फेडरल स्ट्रक्चर की प्लान प्रस्तुत की, लेकिन कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच डिसएग्रीमेंट्स के कारण यह प्लान फेल हो गया। मुस्लिम लीग ने मुस्लिम्स के लिए एक अलग नेशन की डिमांड को आगे बढ़ाया और डायरेक्ट एक्शन डे की घोषणा की, जिसके परिणाम स्वरूप बड़े पैमाने पर कम्युनल वायलेंस हुई। आखिरकार ब्रिटिश गवर्नमेंट ने महसूस किया कि पार्टीशन ही एकमात्र सॉल्यूशन है। इस बैकग्राउंड में तत्कालीन वाइसरॉय लॉर्ड माउंटबैटन ने इंडिया का पार्टीशन और पावर ट्रांसफर की प्लान तैयार की। उसने इसे 3 जून प्लान या माउंटबैटन प्लान के रूप में प्रेजेंट किया। इस प्लान में ब्रिटिश इंडिया को दो अलग अलग स्टेट्स में डिवाइड करना शामिल था, एक हिंदू मेजॉरिटी इंडिया और एक मुस्लिम मेजॉरिटी पाकिस्तान। कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने इस प्लान को एक्सेप्ट किया। इसके आधार पर इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट उन्नीस को ब्रिटिश पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस किया गया और इसे जल्द ही पास कर दिया गया।
इस एक्ट के तहत ब्रिटिश इंडिया को दो इंडिपेंडेंट डोमिनियंस, इंडिया और पाकिस्तान में डिवाइड किया गया। पाकिस्तान को पश्चिमी और पूर्वी पार्ट्स के रूप में एस्टैब्लिश किया गया। इन दोनों डोमिनियंस को 15 अगस्त उन्नीस को इंडिपेंडेंस दी गई। इंडिया और पाकिस्तान को अब इंडिपेंडेंट और सॉवरेन नेशंस के रूप में रिकॉग्नाइज किया गया और ब्रिटिश क्राउन का सुप्रीमेसी खत्म हो गया। दोनों नेशंस को अपनी ओन गवर्नमेंट और कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का राइट दिया गया। इंडिया और पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबलीज को फुल लेजिस्लेटिव और कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स दी गई। ये असेंबलीज दोनों नेशंस के लिए नए कॉन्स्टिट्यूशन का ड्राफ्ट तैयार करेंगी। जब तक नए कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बनते, तब तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के प्रोविजंस को ही फॉलो किया जाएगा। इस एक्ट के अनुसार ब्रिटिश इंडियन प्रोविंसेस को इंडिया या पाकिस्तान में शामिल होने का राइट दिया गया। साथ ही लगभग पाँच प्रिंसली स्टेट्स को यह ऑप्शन दिया गया कि वे इंडिया, पाकिस्तान में से किसी के साथ मर्ज करें या इंडिपेंडेंट रहें। यह प्रोविजन आगे चलकर कई कॉम्प्लेक्सिटीज का कॉज बना, स्पेशली कश्मीर जैसे रीजन्स में। इंडिया और पाकिस्तान दोनों को अपना अपना गवर्नर जनरल अपॉइंट करने का राइट दिया गया। गवर्नर जनरल अब ब्रिटिश गवर्नमेंट का रिप्रेजेंटेटिव नहीं, बल्कि रिस्पेक्टिव डोमिनियन की गवर्नमेंट का हेड होगा। लॉर्ड माउंटबैटन को इंडिपेंडेंट इंडिया का पहला गवर्नर जनरल अपॉइंट किया गया। जब तक नए कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बनते, तब तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत गवर्नेंस होगी। हालाँकि इसमें अमेंडमेंट का राइट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबलीज को दिया गया, जिससे उन्हें फ्रीली लॉ मेकिंग और अपने कॉन्स्टिट्यूशन को शेप करने की फ्रीडम मिल सके। ब्रिटिश इंडिया की एसेट्स, लायबिलिटीज और सर्विसेज का डिस्ट्रीब्यूशन इंडिया और पाकिस्तान के बीच किया गया। साथ ही दोनों डोमिनियंस को इंटरनेशनल ट्रीटीज को रिवाइज या कैंसिल करने का राइट दिया गया। इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट उन्नीस के लागू होने के बाद इंडिया और पाकिस्तान दो इंडिपेंडेंट नेशंस बने। हालाँकि इस पार्टीशन ने मैसिव कम्युनल वायलेंस और पॉपुलेशन डिस्प्लेसमेंट को ट्रिगर किया। लाखों लोग अपनी जमीन और घर छोड़ने को मजबूर हुए और लाखों की जानें गईं। इस ट्रेजेडी ने इंडियन सबकॉन्टिनेंट के सोशल और कल्चरल फैब्रिक को डीपली इंपैक्ट किया। ऑफिशियली इंडिपेंडेंस मिलने के साथ ही इंडियन नेशनल लीडर्स को एक इंडिपेंडेंट और डेमोक्रेटिक नेशन की फाउंडेशन रखने का मौका मिला। इंडिया की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने नेशन के कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट करने की प्रोसेस शुरू की, जो करीब ढाई साल बाद 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। दूसरी ओर पाकिस्तान ने भी अपने कॉन्स्टिट्यूशन का ड्राफ्ट तैयार करने की प्रोसेस शुरू की, लेकिन वहाँ शुरुआती वर्षों में इंस्टेबिलिटी और पॉलिटिकल टर्मोइल बनी रही।
इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट उन्नीस ने इंडिया की फ्रीडम स्ट्रगल को ऑफिशियली एंड कर दिया। यह लॉ ब्रिटिश इंपीरियलिज्म के एंड और एक नए ईरा की बिगिनिंग का सिंबल था। हालाँकि इस फ्रीडम को भारी कॉस्ट पर हासिल किया गया, लेकिन यह इंडियन सबकॉन्टिनेंट के लोगों के सेल्फ रिस्पेक्ट और उनके फ्यूचर को कंट्रोल करने के राइट की जीत थी। यह एक्ट फ्रीडम का अनाउंस करने वाला फाइनल लॉ था, जिसने इंडिया को कॉलोनियल रूल से मुक्त किया और इंडिया और पाकिस्तान के रूप में दो इंडिपेंडेंट नेशंस की फाउंडेशन रखी।